स्वागत है आप सभी का Unacademy के let's crack UPSC CSE Hindi के चैनल में। हम लोग इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से भारतीय कला एवं संस्कृति की NCERT का अध्ययन कर रहे हैं और हम लोग कक्षा 11 की NCERT को पढ़ रहे हैं। तो निरंतर हम लोग इसका अध्ययन करेंगे। इससे पहले हम लोग Unacademy के बारे में कुछ आधारभूत बातों को जान लेते हैं। यह देश का सबसे बड़ा ऑनलाइन का प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे चार आधारभूत सुविधाएं आपको मिलती हैं। यहाँ पे आपको डेली लाइव क्लासेस की सुविधा मिलती है, स्ट्रक्चर्ड शेड्यूल और कोर्सेज की सुविधा मिलती है, लाइव टेस्ट और क्विज की सुविधा मिलती है और यहाँ पे वीडियो का अनलिमिटेड एक्सेस आपको मिलता है। इसके अलावा यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे देश के बड़े-बड़े विशेषज्ञ आपका मार्गदर्शन करेंगे। रोमन सैनी जी हैं, मृणाल पटेल जी हैं, अन्य विशेषज्ञ भी हैं इसमें, मैं भी इसी में शामिल हूँ। इसके अलावा यहाँ पे सब्सक्रिप्शंस लेने पे UPSC प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा, ऑप्शनल पेपर, NCERT, समसामयिकी व आप लोग UPSC की तैयारी कैसे करें यह पढ़ाया और बताया जाता है। इसके अलावा यहाँ पे दो तरीके का सब्सक्रिप्शन है। ये दोनों सब्सक्रिप्शन सामान्य अध्ययन से संबंधित है। इसको आप लोग अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पे आपको गेट सब्सक्रिप्शंस का ऑप्शन मिलेगा। इसमें आप लोग जैसे ही UPSC गोल सेलेक्ट करेंगे आपको प्लस कोर्स के रूप में छः महीने, बारह महीने, चौबीस महीने और छत्तीस महीने का कोर्स मिलेगा। यहाँ पे इसकी फ़ी भी मेंशन है। यहाँ पे आप लोग हमारे रेफरल कोड का मेंशन करें, S A N J double E V हमारा रेफरल कोड है। इसे अप्लाई करेंगे, अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे जो फ़ी मेंशन है इसमें आपको दस प्रतिशत छूट मिलेगी। इसके अलावा इसी तरीके से आइकॉनिक कोर्स है, यह आपको बारह महीने, चौबीस महीने, छत्तीस महीने के रूप में मौजूद है। इसमें भी आप लोग हमारे referral code S A N J double E V को <clears throat> मेंशन करें, अप्लाई करें, फलता यहाँ भी आपको 10 प्रतिशत फी में छूट मिलेगी। तो ये सामान्य अध्ययन का दोनों कोर्स हो गया। इसकी कुछ विशेषताओं को हम लोग देख लेते हैं, कुछ खास जानकारियाँ। अब यहाँ पे जो प्लस कोर्स है, इसमें आपको live classes, weekly test, unlimited access, structured schedule मिलेगा। इसके अलावा जो आइकोनिक कोर्स है, यहाँ पे पर्सनल गाइडेंस, टेस्ट मिलेगा आपको, स्टडी प्लानर मिलेगा, स्टडी मटेरियल मिलेगा, एक्सप्लोर गाइडेंस मिलेगा। ये खास बातें हैं। इसके अलावा यहाँ पे UPSC ऑप्शनल का भी कोर्स है, एक महीने, छः महीने, बारह महीने, चौबीस महीने, छत्तीस महीने के रूप में है। इसमें भी आप लोग हमारे referral code S A N J double E V का मेंशन करें। इसमें भी यानी इस फी में भी आपको दस प्रतिशत की छूट मिलेगी। इसके अलावा UPSC CSE optional combo यहाँ पे स्टार्ट हुआ है। ये चौ ये बारह महीने, चौबीस महीने और छत्तीस महीने के रूप में है। इसे भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा Unacademy ने सत्रह मार्च को, इसी सत्रह मार्च को कई प्रकार के बैचों को अपने यहाँ प्रारंभ किया हुआ है। ये कंप्लीट वन ईयर के बैच हैं, टू ईयर के बैच हैं, NCERT के बैच हैं, UPSC का फोकस बैच है। आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं। सत्रह मार्च से ही अभी यहाँ पे ये बैचेस प्रारंभ हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो <clears throat> एक कॉम्बैट सीरीज होने वाली है 21 मार्च को 11 बजे से, आप लोग जानते ही हैं और ज्वाइन इसे कर सकते हैं। इसमें आप लोग हमारे रेफरल कोड SANJEEV का प्रयोग करके आप एनरोल कर सकते हैं और इसमें भागीदारी प्राप्त कर सकते हैं। अब आइए हम लोग पहुंचते हैं आज के अपने क्लास पर। तो तैयार हो जाइए आप लोग, शुरुआत करते हैं हम लोग आज के अपने क्लास का। तैयार हो जाइए आप लोग, स्वागत है आप सभी का आज की क्लास में। कुछ चीज़ों को थोड़ा सा हम लोग जानेंगे, उसके बाद में सीधे अपनी क्लास पर आएंगे। जैसे अजंता के परिप्रेक्ष्य में आप लोगों को एक बात मैं बता देना चाहता हूं, बिल्कुल क्लियर कट कि कोई गलत फहमी आप लोगों को ना हो। तो चलिए आप लोग तैयार हो जाइए। वेलकम है आप सभी का, स्वागत है आज की क्लास में। <clears throat> जैसे कल की क्लास में हम लोगों ने अजंता, एलोरा, एलिफेंटा और बाघ की गुफाओं का अध्ययन किया था, ठीक, और NCERT के माध्यम से हम लोगों ने अध्ययन किया था। थोड़ा ध्यान से आप लोग सुनिएगा, यह आप लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी बात है। हम नहीं चाहते कि किसी भी गलतफहमी का आप लोग शिकार हो और अनजाने में भी हम नहीं चाहते कि आप लोगों से कोई गलती हो।
तो आप लोगों ने अन्य जगहों पे भी कल पढ़ा होगा, अजंता को पढ़ा होगा, एलोरा को पढ़ा होगा या अन्य गुफाओं को पढ़ा होगा। वहां पे कई तरीके से जो भी जानकारी दी गई है वह आपको सही नहीं दी गई। और कल भी हमने आपको बताया था, आज भी आप लोग देख लीजिए कि अगर आप लोग अजंता यहाँ पे पढ़ते हैं तो अजंता पढ़ते हैं तो सीधी सी बात है कि अजंता में कुल कितनी गुफाएं, आपको हमने कल भी बताया था। अब यहाँ पे कुल गुफाएं कितनी हैं? कुल 26 गुफाएं हैं। लोग 29 पढ़ाते हैं, चार इसी में अन्य चैत्य गुफाएं भी बताते हैं, जो कि सरासर गलत है। ये आपके भारत सरकार की पुस्तक है, अगर वो प्रश्न पूछेगा तो यहीं से पूछेगा और इसके उत्तर को इनकार भी नहीं कर सकता। और यहीं पे देखो कहा जा रहा है, देखिए 26 गुफाएं आपके सामने लिखी हुई है और आगे देखिए इनमें से चार गुफाएं चैत्य गुफाएं, यानी इनमें से ही, अलग से नहीं। आप देखिएगा लोग अलग से बताते हैं, अरे भाई अलग से कैसे हो जाएगा? इनमें से ही चार गुफाएं चैत्य गुफाएं हैं। आप देखिए सीधी सीधी बात यहां पे लिखी हुई है, जिनका समय यहां पे लिखा हुआ है। तो आप लोग जान लीजिएगा, यहाँ पे कभी भी कहीं भी किसी पुस्तक की गलतफहमी का शिकार मत होइएगा, ध्यान से पढ़िए, यही आपके बेस का निर्माण करेगा और यही आपको सही उत्तर देगा। यहाँ पे 26 गुफाएं हैं और इन्हीं में से जो चार गुफाएं हैं वो चैत्य गुफाएं भी है। नोट कर लीजिएगा इसको, इसको आप लोग हाँ नोट कर लीजिएगा। मैं नहीं चाहता कि किसी भी तरीके से आप लोगों का एक भी प्रश्न गलत हो, क्योंकि मैं खुद इस चीज को जानता हूं कि 2013 में आखिरी बार जब हमारा UPSC में नहीं हुआ तो ऐसा नहीं कोई बहुत ज्यादा नंबर से नहीं हुआ, तो वो चाहे दुर्भाग्य रहा हो, चाहे कोई गलती रही हो। और ऐसा नहीं कई बार एक एक नंबर से नहीं, पॉइंट में UPSC में प्रारंभिक परीक्षा में रिजल्ट नहीं आता। तो अगर हम इस तरीके से एक एक प्रश्न को सही करेंगे ना, तो किसी दिन हम UPSC की प्रारंभिक परीक्षा में चार पांच क्वेश्चन की लीड ले लेंगे। और चार पांच क्वेश्चन की लीड इसी तरीके से आपको मिल सकती है कि आप एक एक बातों को सही करें, स्पष्ट करें और NCERT के अनुसार आप लोग चलें। तो इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा बढ़िया से। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो कल की क्लास में हम लोगों ने अजंता, एलोरा, एलिफेंटा और बाघ की गुफाओं का प्रॉपर ठीक ठाक तरीके से अध्ययन किया था। इसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, तो पुनः आप लोगों का स्वागत है। चलिए आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा।
और कभी भी जिंदगी में मत भूलिएगा। और अगर कोई कहता है कि नहीं नहीं उनतीस हैं, तो आप सीधे सीधे एविडेंस दे दीजिएगा। और ये पीडीएफ भी मैं आज आपको भेज दूंगा। कुछ लोगों का कहना है कि भाई पीडीएफ वो डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, तो मैं उनको डाउनलोड करने का तरीका भी बता दूंगा। लेकिन मैं आज ये पीडीएफ भी आपको इसी अपने टेलीग्राम चैनल पे मुहैया करवा दूंगा, तो आप लोग इसे एक बार पढ़ भी लीजिएगा बढ़िया से, ठीक। तो आज ही जो तीन चार क्लास हुई हैं, तीन चार पीडीएफ मैं आज ही अपलोड करवा दूंगा। हमारा टेलीग्राम चैनल आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, Unacademy history by Sanjeev Pandey के नाम से सर्च करके उसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। और ज्वाइन करने के बाद में वहाँ पे वो आपको पीडीएफ मिल जाएगा, अन्य सारी भी जानकारियाँ आपको मिलती रहेंगी। तो आइए थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ते हैं। कुछ महत्वपूर्ण बातों को हमने देखा कि किसी भी तरीके से गलतफहमी का आप लोग शिकार ना हो, ठीक है ना। अब इस तरीके से ध्यान मग्न होके आप लोग पढ़िएगा बढ़िया से कि कोई गलती आपसे ना हो, कोई गलती आपसे ना हो। तो ये अजंता की ही गुफाएं हैं, इसका अध्ययन हम लोग कर चुके हैं। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, थोड़ा समय लग रहा है, ज़्यादा समय नहीं लगेगा आप लोगों के बीच में, आगे तो बढ़ना ही पड़ेगा, क्यों। अच्छा, एलोरा, एलोरा में कैलाश मंदिर स्थित है। एलोरा में कैलाश मंदिर स्थित है। तो कैलाश मंदिर आप लोगों ने देखा था कल। एलोरा में कैलाश मंदिर बहुत प्रसिद्ध है, कैलाश मंदिर। और कैलाश मंदिर में ये हाथी की गुफा आप लोग देख रहे होंगे, इसको आप लोग देख सकते हैं। एलोरा का कैलाश मंदिर, एलोरा का कैलाश मंदिर, इसको आप लोग देख सकते हैं। दूसरी तरफ महात्मा बुद्ध का आभा मंडल दिखाई दे रहा है। मुझे लगता है कल आप लोगों ने पढ़ा था। आगे बढ़ते हैं। हम्म, देखा था इस गुफा को, इस गुफा को देखा था आप लोगों ने। हम्म, तो आज आपके सामने है एलिफेंटा। आज आपके सामने है एलिफेंटा। एलिफेंटा को नहीं पढ़ा था आपने, बाघ को पढ़ लिया था। अब देखिए जरा एक बार एलिफेंटा गुफा का एक दृश्य देखिए और इसके बाद में समझते हैं ये कैसा दृश्य है। इस दृश्य को आप लोग देखिए, एलिफेंटा गुफा का यह दृश्य है। <coughs> हम्म यहीं से पढ़ना है, यहीं से आपको पढ़ना है। <coughs> एलिफेंटा गुफा का ये द्वार आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे जो व्यक्ति खड़ा है, यहाँ पे सीढ़ियां आपको दिख रही होंगी। यहाँ पे कुछ बच्चे जैसे कुछ कॉलेज के होते हैं, कुछ स्कूल के होते हैं, विभिन्न संस्थाएं इनको यहाँ पे भ्रमण करवाती हैं। आप लोगों को भी मौका मिलेगा, आप लोग इसका दर्शन कर सकते हैं, इसको देख सकते हैं। ये एलिफेंटा का प्रवेश द्वार है। अब चलिए एलिफेंटा की गुफा का हम लोग अध्ययन करते हैं। ये बचा हुआ था, एलिफेंटा से हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो चलिए थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा आप लोग, कंसंट्रेट कीजिएगा हमारी तरफ, आप लोग हमारी तरफ मतलब अपनी जिंदगी की तरफ, ठीक, अपने करियर की तरफ। एलिफेंटा एवं अन्य स्थल। अब कुछ एलिफेंटा की जो गुफा है उसका अध्ययन करेंगे और कुछ अन्य जो गुफाएं हैं उसका भी हम लोग अध्ययन करेंगे। अब कहा जा रहा है कि जो एलिफेंटा की गुफा है ये मुंबई के पास स्थित एलिफेंटा स्थित है। मुंबई के पास यानी बंबई के पास स्थित है। जैसे आप लोगों को पता है कि महाराष्ट्र में एक प्रसिद्ध स्थल है, भारत की आर्थिक राजधानी के रूप में विख्यात है मुंबई, और इसी मुंबई के पास में स्थित है एलिफेंटा, ठीक। और ये जो एलिफेंटा की गुफा है ये किससे संबंधित है? जैसे एलोरा को आपने पढ़ा, अजंता को आपने पढ़ा, वो विभिन्न धर्मों से संबंधित हैं, वहां पे विभिन्न धर्मों के चित्र बने हुए हैं। लेकिन यह किस धर्म से संबंधित है? तो आप सीधे सीधे कहेंगे कि यह शैव धर्म से संबंधित है। एक शब्द में यहाँ पे लिखा हुआ है स्पष्ट रूप से कि ये जो एलिफेंटा की गुफा है ये शैव धर्म से संबंधित है, यानी भगवान शिव से संबंधित यहाँ पे चित्र आपको बने हुए मिलेंगे। अब भगवान शिव या शैव धर्म से संबंधित जो मुख्यतया चित्र बने हुए मिलेंगे, आप लोग समझ सकते हो कि भगवान शिव का जो उपकरण है, जो हथियार है, वो त्रिशूल के रूप में विद्यमान है। लोग त्रिशूल की पूजा करते हैं। इसके अलावा उनका डमरू आप लोग देखेंगे, हैं, उनका नंदी बैल आप लोग देखेंगे, उनके जो अन्य उनके जो अन्य एक तरीके से अस्त्र शस्त्र हैं जिसको धारण करते हैं उनको आप लोग देखेंगे तो इसी का चित्र तो यहाँ पे बना हुआ मिलेगा। और भगवान शिव के कई रूप हैं तो उन रूपों का चित्र यहाँ पे बना हुआ मिलेगा। मुख्यतः आप लोग समझिए कि शैव धर्म से संबंधित हैं। ये गुफाएं एलोरा की समकालीन है, यानी जिस समय काल में लगभग लगभग एलोरा की गुफाओं का निर्माण हुआ था उसी समय काल में इस मुंबई में यहाँ पे एलिफेंटा गुफाओं का निर्माण हुआ था। आप लोगों ने कुल मिला के यह देखा कि अजंता, एलोरा, एलिफेंटा ये तीनों गुफाएं आपको कहां पे मिलेंगी? महाराष्ट्र में ही मिलेंगी। और अजंता एलोरा तो औरंगाबाद जिले में स्थित है और ये मुंबई के पास स्थित है। एक और गुफा कल आपने पढ़ा था, बाघ की गुफा है, वो मध्य प्रदेश में बाघनी नदी के किनारे स्थित है, उसको भी ध्यान रखिएगा आप लोग।
और इनकी प्रतिमाओं में शरीर का पतलापन नितांत गहरे और हल्के प्रभावों के साथ दृष्टिगोचर होता है। मतलब यहाँ पे भगवान शिव को कैसे दिखाया गया है, इनकी जो प्रतिमा है उसका काफी यहाँ पे गह यहाँ पे पतलापन दिखाया गया है। चट्टानों से काटी गई गुफाओं की परंपरा दक्कन में जारी रही। कहा जा रहा है कि चट्टानों से जो काटी गई गुफाएं बनी, ऐसा नहीं कि ये मध्यकालीन भारत में ही बनी या पश्चिमी भारत में ही बनी, चट्टानों को काटकर दक्षिण भारत में भी गुफाओं का निर्माण किया गया। चट्टानों को काटकर, पत्थरों को काटकर दक्कन में यानी दक्षिण भारत में भी गुफाओं का निर्माण किया गया। वह गुफाएं महाराष्ट्र में ही नहीं बल्कि कर्नाटक के चालुक्य राजाओं के संरक्षण में भी मुख्य रूप से बादामी व एहोल तथा आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा क्षेत्र में और तमिलनाडु में पल्लव राजाओं के संरक्षण में मुख्यतया महाबलीपुरम में पाई जाती हैं। ध्यान से एक बार फिर इसका रिवाइज कीजिए, कई तथ्य हैं इसमें। कहा जा रहा है कि चट्टानों को काट के जिस तरीके से मध्य भारत और पश्चिमी भारत मुख्यतया महाराष्ट्र में गुफाओं का निर्माण किया गया, उसी तरीके से गुफाओं का निर्माण दक्कन यानी दक्षिणी भारत में भी किया गया। आगे देखिए, यहाँ पे एक बात कही जा रही है कि कर्नाटक में, तो कर्नाटक कहाँ पड़ता है? आपका दक्षिण भारत में पड़ता है। दक्षिण भारत में यहाँ पे चालुक्य राजाओं ने गुफाओं को बनवाया था। इसके अलावा आप लोग देखेंगे तो यहीं पर बादामी में भी गुफाओं का निर्माण करवाया गया था, यहीं पे एहोल में भी गुफाओं का निर्माण करवाया गया था। और दक्षिण में आप लोग देखेंगे तो आंध्र प्रदेश स्थित है। अब आंध्र प्रदेश का एक जिला है, आज भी है, और इसका नाम है विजयवाड़ा। इस विजयवाड़ा क्षेत्र में भी गुफाओं का निर्माण करवाया गया। इसके अलावा आपको दक्षिण भारत में तमिलनाडु मिलेगा और तमिलनाडु में पल्लव राजाओं ने, जो पल्लव राजा हैं, पल्लव राजवंश के शासक हैं, इन शासकों ने क्या किया था? इन शासकों ने पत्थरों को काटकर यानी गुफाओं को काटकर एक तरफ से बहुत बड़ी श्रृंखला ही बनवा दी थी इस महाबलीपुरम में। इसके अलावा कहा जा रहा है कि देश में ईसा की छठी शताब्दी के बाद कला इतिहास का विकास राजनीतिक स्तर पर अधिक हुआ। यानी कला का जो विकास हुआ तो कलाओं में उसकी राजनीतिक कला का ज्यादा विकास हुआ। राजनीतिक कला का विकास का मतलब ये हुआ कि जो राजा थे वहां पे इनकी कलाओं में मुख्यतः राज दरबार से संबंधित चित्रों का चित्रांकन किया जाता था, जबकि इससे पहले कि ऐतिहासिक कालों में वह जनता के सामूहिक संरक्षण में अधिक फला फूला था। इसके पहले मुख्यतया क्या होता था कि जो कलाओं का निर्माण किया जाता था वो जनता से संबंधित होता था, वो लोगों से संबंधित होता था। अब कला को एक तरीके से राजकीय जब संरक्षण यहाँ पे मिला तो राजकीय संरक्षण जब मिला तो राजनैतिक चित्र भी बनाए जाने लगे, राजनैतिक गतिविधि को दिखाया जाने लगा। आगे बढ़िए, थोड़ा सा कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, इनको पढ़ते हैं, थोड़ा कंसंट्रेट रहिएगा, कठिन तो है ही जो कला का इतिहास है, लेकिन एक बार पढ़ लेंगे और एक आध बार रिवाइज कर लेंगे तो आपको ये कभी जिंदगी में भूलेगा नहीं। तो आइए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आप लोग क्लास को लाइक करते रहिए, शेयर भी कर लीजिए आप लोग क्लास को एक बार, हम्म एक बार शेयर भी कर लीजिएगा बढ़िया से क्लास को। जल्दी से सभी लोगों को शेयर करना है भैया क्लास को, सभी लोगों को लाइक भी करना है। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। पूरी तरीके से ध्यान मग्न हो जाइए, उत्साहित हो जाइए, जोश से भरपूर होनी चाहिए ये क्लास। आइए आगे बढ़ते हैं। कहा जा रहा है कि यहाँ मिट्टी की छोटी छोटी आकृतियों का उल्लेख कर देना भी समीचीन होगा। देखिए क्या कहा जा रहा है, यह कहा जा रहा है कि जैसे पत्थर की गुफाओं का जो निर्माण किया गया वो तो एक अलग बात है, लेकिन यहाँ पे मिट्टी की छोटी छोटी आकृतियों का उल्लेख कर देना भी यहाँ पे समीचीन होगा, यानी अच्छा होगा। कहा जा रहा है मिट्टी की भी कुछ आकृतियां बनी हुई हैं, कुछ प्रतिकृतियां यहाँ पे आपको मिलेंगी। और क्या कहा जा रहा है, कहा जा रहा है देश भर में स्थान स्थान पर पाई गई हैं। ऐसा नहीं कि वो केवल दक्षिण भारत में ही पाई गई हैं, वो देश भर में, पूरे देश में, चाहे वो उत्तर भारत हो, चाहे वो मध्यकालीन भारत हो, हैं, चाहे वो दक्षिण भारत हो, मतलब मिट्टी की भी छोटी छोटी मूर्तियां यहाँ पे आपको बनी हुई मिलेंगी। अब देखो भाई, मिट्टी की मूर्तियां अगर आपको बनी हुई मिलेंगी तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब कुछ जो शासक बलशाली हैं, ताकतवर हैं, आर्थिक रूप से संपन्न हैं, उन्होंने पत्थर की गुफाओं को काटकर मूर्तियों का निर्माण करवाया। लेकिन हो सकता है कि वो शासक अपने पहले चरण में काफी ताकतवर रहे हों, अपने अंतिम चरण में थोड़ा सा कमजोर रहे हों। तो एक ही शासक हो सकता है कि पत्थर की मूर्ति का भी निर्माण करवा रहा हो और मिट्टी की मूर्ति का भी निर्माण करवा रहा हो। यह भी हो सकता है कि निरंतर कोई ऐसा शासक रहा हो कि वो हमेशा कमजोर रहा हो, ये भी हो सकता है। तो हमेशा कमजोर रहा हो तो मूर्ति तो बनवाएगा, लेकिन फिर वो पत्थर का प्रयोग उसमें नहीं करेगा, फिर मिट्टी का प्रयोग करेगा, यही कहा जा रहा है। और ऐसा नहीं कि जो मिट्टी की मूर्तियां बनी वह केवल किसी एक क्षेत्र में केंद्रित रही, ये संपूर्ण भारत में मिट्टियों का निर्माण हुआ। मैं नहीं बता रहा हूं, यहाँ पे ये चीजें लिखी हुई, यहाँ पे ये चीजें लिखी हुई हैं। ये देखिए देश भर में यहाँ पे लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? कहा गया है कि देश भर में स्थान स्थान पर, यानी विभिन्न क्षेत्रों में ये मिट्टी की मूर्तियां पाई गई। ये देखिए मिट्टी की मूर्तियां पाई गई। <clears throat> अब इससे एक बात भी और स्पष्ट होती है कि जो धार्मिक परंपरा में पत्थर का स्थान रहा, वह मिट्टी का रूप भी एक तरीके से धार्मिक परंपरा में निरंतर चलता रहा, समानांतर चलता रहा। ठीक, इसके अलावा कहा जा सकता है कि पकी मिट्टी की अनेक प्रतिमाएं भिन्न भिन्न छोटे बड़े आकारों में सर्वत्र पाई गई। यानी यहाँ पे जो मिट्टी है वो पकी मिट्टी है, टेराकोटा है, टेराकोटा को आप लोगों ने पढ़ा, लुप्त मोम विधि को आप लोगों ने पढ़ा, उसमें किस तरीके से मिट्टी को तपाकर मूर्तियों को बनाया गया है, तो वही हो जाता है क्या, पकी मिट्टी। पकी मिट्टी की अनेक प्रतिमाएं भिन्न भिन्न छोटे बड़े आकारों में सर्वत्र पाई गई हैं, यानी सभी स्थलों से लगभग पाई गई हैं। छोटी छोटी मूर्तियां भी मिली हुई है, बड़ी बड़ी मूर्तियां भी मिली हुई हैं। इसके अलावा जिससे उनकी लोकप्रियता का पता चलता है, उनमें से कुछ खिलौने हैं। अब इसमें से मूर्तियां तो हैं ही, लेकिन कुछ खिलौने भी हैं। मिट्टी के बने हुए कुछ खिलौने भी मिलते हैं, कुछ छोटी छोटी धार्मिक आकृतियां भी हैं, कुछ यहाँ पे छोटी छोटी धार्मिक आकृतियां भी मिलेंगे आपको, और कुछ विश्वास के आधार पर कष्टों तथा पीड़ाओं के निवारण के लिए बनाई गई लघु मूर्तियां भी हैं। कुछ छोटी छोटी मूर्तियां भी यहाँ पे पाई गई हैं। आइए आगे बढ़ते हैं और पूर्वी भारत की गुफा परंपरा को देखते हैं। जैसे आप लोगों ने पश्चिमी भारत को देखा, उत्तरी भारत को देखा, मध्य भारत को देखा, उसी तरीके से दक्षिणी भारत को देखा। अब पूर्वी भारत चलते हैं। पूर्वी भारत हम लोग चलते हैं और देखिए क्या खास कहा जा रहा है। कहा जा रहा है कि पश्चिमी भारत के समान पूर्वी भारत में भी विशेषकर आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के तटीय क्षेत्रों में बौद्ध गुफाओं का निर्माण किया गया। कहा जा रहा है कि पूर्वी भारत में मुख्यतया, पूर्वी भारत मतलब सेवन सिस्टर की बात नहीं की जा रही है, आप लोग क्या समझ रहे थे, वो पूर्वोत्तर भारत है, ये पूर्वी भारत है। वो जो सेवन सिस्टर हैं वो पूर्वोत्तर भारत है, ये पूर्वी भारत की बात की जा रही है, पूर्वोत्तर भारत की बात नहीं की जा रही। थोड़ा अंतर को समझते रहिएगा आप लोग। अब यहां पे कहा जा रहा है कि विशेष करके आंध्र प्रदेश में और उड़ीसा, यानी ओडिशा, देखो शुद्ध शब्द है ओडिशा, शुद्ध शब्द क्या है, ओडिशा है। इसी तरीके से थोड़ा सा अपनी व्याकरण संबंधी जो अशुद्धियां हैं उनको भी सही करने का प्रयास कीजिएगा, ठीक ना। आंध्र प्रदेश में एलुरु जिले में स्थित गुंटापल्ली, गुंटापल्ली इनमें से एक प्रमुख स्थल है। कहा जा रहा है कि पूर्वी भारत में आंध्र प्रदेश के एलुरु जिले में, एलुरु जिले में गुंटापल्ली एक स्थल है, गुंटापल्ली, और यहां से बौद्ध मूर्तियों का उल्लेख मिला हुआ है। यानी बौद्ध धर्म का एक तरीके से आप केंद्र कह सकते हो कि आंध्र प्रदेश था।
वही आंध्र प्रदेश की बात हो रही है जिसमें एलुरु जिला स्थित है और एलुरु जिले में ही गुंटापल्ली स्थित है और यहाँ पे बौद्ध मूर्तियों का साक्ष्य मिला हुआ है। मठों की संरचना के साथ साथ पहाड़ों में गुफाओं का निर्माण हुआ। कहा जा रहा है मठों, मठ भी बने और पहाड़ों में गुफाओं का यहाँ पे निर्माण हो रहा है। और कुछ खास बात क्या है दक्कन या दक्षिण भारत की, आइए देखते हैं। एक चित्र है आपके सामने, इसको आप लोग देख सकते हैं। उदयगिरी खंडगिरी गुफा भुवनेश्वर के समीप। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे एक शब्द लिखा हुआ है, पहले इस शब्द को देख लीजिए, उसके बाद में इसके चित्र को आप लोग देखिएगा। कहा जा रहा है उदयगिरी और फिर खंडगिरी, और ये गुफा कहा जा रहा है, और ये ओडिशा के समीप है। ओडिशा की जो राजधानी है भुवनेश्वर, उसके समीप है। ये है ओडिशा, और ओडिशा की राजधानी आप लोग देख रहे होंगे भुवनेश्वर है, और भुवनेश्वर के समीप है ये उदयगिरी। इसको उदयपुर मत समझ लीजिएगा आप लोग गलती से, नहीं तो फिर बहुत बड़ा ब्लंडर मिस्टेक हो जाएगा। उदयगिरी या खंडगिरी गुफा आपसे अगर पूछा जाए तो कहां आप लोग बताओगे? बताओ जरा यहाँ पे कमेंट करके जल्दी से। उदयगिरी या खंडगिरी गुफा अगर पूछा जाए आप लोगों से कि कहां पे स्थित है तो क्या बताओगे आप लोग, जल्दी से बताओ। हाँ, जमशेद खान बताएंगे, अंतिम चैट इन्हीं का है। तो जमशेद बताओ बेटा कहां पे स्थित है ये उदयगिरी या खंडगिरी गुफा, कहां स्थित है? उदयगिरी या खंडगिरी गुफा तो ये भुवनेश्वर में स्थित है। कहां स्थित है? भुवनेश्वर में स्थित है। और भुवनेश्वर ओडिशा की राजधानी है। किसकी राजधानी है? ओडिशा की राजधानी है। ठीक, अब इसी का गुफा चित्र यहाँ पे बना हुआ आपको दिखाया गया है। इसको देखिए आप लोग ध्यान से देखिए, यह गुफा चित्र आपको बना हुआ दिखाया गया है। देखिए किस तरीके से पत्थरों को काट के, ये बड़े बड़े पत्थर आपको दिखाई पड़े होंगे, इनको काट के यहाँ पे तमाम सारे पिलर्स बनाए गए और उसके अंदर में गुफाओं का निर्माण किया गया। ध्यान से इसको देखिए, यहाँ पे देखिए कुछ छात्र लोग, आप जैसे बच्चे यहाँ पे टहल रहे हैं, इसको देख रहे हैं, इसको देख भी रहे हैं। देखिए आप लोग इसे। <clears throat> हम्म, ओडिशा भुवनेश्वर में स्थित है। सही बताया आप लोगों ने, सही बताया आप लोगों ने। देखिए ये खंडगिरी की पहाड़ी है, ये उदयगिरी की पहाड़ी है, और ध्यान रखिएगा ये उड़ीसा में ही स्थित है। ये कहाँ स्थित है? ये है उड़ीसा में स्थित है, झारखंड में नहीं। <clears throat> ठीक, हाँ, उड़ीसा में स्थित है। अब आप लोग काफी समझदार हो गए हैं, ऐसे ही समझदार होते जाइए, आप लोगों के लिए बढ़िया होगा। <clears throat> आइए कुछ महत्वपूर्ण बातों का अध्ययन करते हैं, कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों का अध्ययन करते हैं। संभवतः ये एक ऐसा विशेष स्थल है जहां स्तूप का साक्ष्य भी मिला हुआ है, बिहार का भी मिला हुआ है और गुफाओं का भी साक्ष्य मिला हुआ है। कहा जा रहा है कि जो गुंटापल्ली है, अभी गुंटापल्ली के बारे में बात हम लोग कर रहे हैं, ये तो आपने चित्र देखा, ये खंडगिरी या उदयगिरी की पहाड़ी है, है? और यह उड़ीसा में स्थित है, उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में स्थित है। लेकिन इसके पूर्व हम लोग आंध्र प्रदेश का अध्ययन कर रहे थे और आंध्र प्रदेश का जो एलेरू जिला था, एलेरू जिला में गुंटापल्ली जो स्थान है वहां के हम लोग गुफा चित्रों का अध्ययन कर रहे हैं। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि स्तूप, बिहार और गुफाओं का भी यहाँ पे अंकन मिलता है। कहा जा रहा है आगे कि गुंटापल्ली के चैत्य की गुफा गोलाकार है एवं प्रवेश द्वार चैत्य के चैत्य के रूप में ही बना है। आगे देखिए एक बात और कही जा रही है कि पश्चिमी भारत में, यानी पश्चिम भारत की अन्य गुफाओं की तुलना में ये गुफाएं छोटी हैं। ध्यान दीजिएगा, अगर तुलना करने के लिए आपसे पूछ ले कि जो पूर्वी भारत में गुफाओं का निर्माण हुआ, खास करके उदयगिरी या खंडगिरी या आंध्र प्रदेश के एलेरू में गुंटापल्ली में गुफाओं का निर्माण हुआ, अगर पश्चिमी भारत से कहा जाए कि पश्चिमी भारत और पूर्वी भारत की गुफाओं से तुलना कीजिए, तो कैसे तुलना आप करेंगे? तो यहाँ पे आपको यही बताना है कि ये जो पश्चिमी भारत की गुफाएं हैं, अब इनकी तुलना में ये गुफाएं क्या हैं? ये गुफाएं तो हैं यहाँ पे पूर्वी भारत में, लेकिन छोटी-छोटी हैं इस क्षेत्र की गुफाएं, जबकि पश्चिमी भारत में आपको बड़ी-बड़ी गुफाएं, अजंता है, एलोरा है, एलिफेंटा है, कितने अवस अविस्मरणीय गुफाएं वहां पे आपको देखने को मिली। उसकी अपेक्षा यहाँ की जो कलाकारी है, यहाँ की जो कलाकृतियां हैं, ये छोटी-छोटी हैं। ठीक, बिहार गुफाओं का निर्माण अधिक संख्या में हुआ है। इसमें से कहा जा रहा है कि जो बिहार हैं, बिहार गुफाओं का निर्माण ज्यादा संख्या में हुआ है। जैसे आपसे पूछा जाए कि स्तूप, बिहार या चैत्य में से किन गुफाओं का निर्माण पूर्वी भारत में सबसे ज्यादा हुआ है, तो बिहार का हुआ है। अधिक छोटी होने के बावजूद मुख्य बिहार गुफाएं बाहर से चैत्य तोरणों से सजी हैं। ये गुफाएं आयताकार की हैं। इनकी इनकी इनका आकार कैसा है? इन गुफाओं का आ, जो आकार है आप लोगों ने देखा अभी थोड़ी देर पहले, आयताकार है। जिनकी छतें कैसी हैं? जिनकी छतें मेहराबदार हैं। इनकी छतें कैसी हैं? मेहराबदार हैं, जो बिना बड़े कक्ष के एक मंजिली या दो मंजिली हैं। अब ये भी आप लोग समझिए कि अजंता, एलोरा, एलोरा में तो तीन मंजिली गुफाओं को आपने कल पढ़ा था ना, और अजंता में दो मंजिली गुफाओं को आपने पढ़ा था। और यहाँ भी आप लोग देख रहे होंगे एक मंजिली गुफाएं आपको मिल रही, दो मंजिली मिल रही।
वहां पर ज्यादा गुफाएं जो मिली वो दो मंजिली या तीन मंजिली मिली, यहाँ पे एक मंजिली या दो मंजिली, तीन मंजिली कोई मिल ही नहीं रही आपको। और इनका निर्माण कब किया गया? इनका निर्माण ईसा पूर्व की दूसरी शताब्दी में हुआ था, ईसा पूर्व की दूसरी शताब्दी में हुआ था। इसके बाद के काल में कुछ बिहार गुफाओं का निर्माण हुआ था। गुंटापल्ली के अतिरिक्त राम परेम पल्लम, राम परेम पल्लम एक अन्य महत्वपूर्ण स्थल है जहां पहाड़ी के ऊपर चट्टानों को काट कर गुफाओं का निर्माण किया गया था। एक स्थल है यहाँ पे, ध्यान रखना, राम परेम पल्लम। आइए इस चित्र को देखिए जरा आप लोग, ये बरामदा है, ये जो उदयगिरी खंडगिरी की गुफा आपने देखी उसका बरामदा देखिए आप लोग। बरामदा, जैसे घर में बरामदा होता है वैसे इस गुफा में आपको बरामदा मैं दिखा रहा हूं। इस बरामदे की संरचना को देखिए, ये कितना अद्भुत आपको है। ये पत्थरों को काट के ही इस बरामदे को बनाया गया है। देखिए आप लोग ध्यान से देखिएगा एक बार, देखिए किस तरीके से बरामदा, जैसे आज भी आप लोग ग्रामीण अंचल में देख रहे होंगे, इस तरीके से इधर की ओर ये झुका हुआ है और यहाँ पे पैदल लोग चलते हैं, है? यहाँ पे कुर्सी लगा के बैठ सकते हैं, यहाँ पे चारपाई लोग रख लेते हैं। तो यही आपको इस तरीके से यहाँ पे बरामदा, बिल्कुल अद्भुत आपको बरामदा देखने को मिलेगा, बड़ा ही अद्भुत बरामदा आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए एक बार यहाँ की गुफा का ये बरामदा आपको दिखाया जा रहा है। ये खंडगिरी गुफा है, ये उदयगिरी की गुफा है। खंडगिरी या उदयगिरी की गुफा जो भुवनेश्वर में स्थित है उसका बरामदा देखिए कितना अद्भुत बरामदा आपको दिखाया जा रहा है यहाँ पे। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। अब आगे कहा जा रहा है <clears throat> कि पहाड़ों को काटकर, पहाड़ों को काटकर एक छोटे स्तूप का निर्माण किया गया था। विशाखापट्टनम, ये जो विशाखापट्टनम है आंध्र प्रदेश में स्थित है। और यहाँ पे आप लोग देखोगे एक स्थान है यहाँ पे अनकापल्ली, एक गुंटापल्ली आपने पढ़ा ना, जो एलेरू जनपद में स्थित था। और आंध्र प्रदेश का ही एक जिला है विशाखापट्टनम। और आप लोग देख रहे होंगे पोर्ट साइड भी है।
तो वहां पे एक क्षेत्र है अनकापल्ली में गुफाओं का निर्माण हुआ और चौथी पांचवी शताब्दी ईस्वी में पहाड़ी के ऊपर चट्टानों को काटकर बड़ा सा स्तूप बनाया गया। यह एक ऐसा विशिष्ट स्थल है जहां चट्टान काटकर देश के सबसे बड़े स्तूप का निर्माण हुआ। ध्यान दीजिएगा, यह एक ऐसा विशिष्ट स्थल है अनकापल्ली जो आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में स्थित है। यहां चट्टानों को काटकर देश के सबसे बड़े स्तूप का निर्माण हुआ। नोट कीजिएगा इस महत्वपूर्ण पॉइंट को। देश के सबसे बड़े स्तूप का निर्माण हुआ। इस पहाड़ी के चारों ओर पूजा करने के लिए अनेक स्तूपों का निर्माण किया गया, कई स्तूपों का निर्माण किया गया। और देखिए क्या करने के लिए कहा जा रहा है, पूजा करने के लिए ना। तो स्तूप क्या है? स्तूप पूजा घर है। मैं काफी दिनों से आपको बताता रहा हूं कि स्तूप का एक शब्दों में जो अर्थ होता है वो पूजा घर ही होता है। और ये बौद्ध धर्म से संबंधित एक धार्मिक संरचना है, उल्टे कटोरे की भांत है। स्तूप का अर्थ ढेर या ढुआ होता है। इसके बहुत सारे अंगों को हमने पढ़ा, प्रदक्षिणा पथ पढ़ा है, इसका तोरण द्वार पढ़ा, इसकी यष्टि को पढ़ा, इसका गर्भगृह पढ़ा, बहुत सारे अंगों को हमने पढ़ा है। आगे देखिए, उड़ीसा में भी चट्टानों को काटकर गुफा बनाने की परंपरा रही है। यहाँ पे खंडगिरी या उदयगिरी में सबसे आरंभिक उदाहरण आपको देखने को मिलेंगे जो भुवनेश्वर के समीप स्थित है। ये जो खंडगिरी या उदयगिरी की पहाड़ी के चित्र आपने देखे, बरामदा आपने देखा, यह ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर के पास में स्थित है। ये गुफाएं फैली हुई हैं जिनमें खारवेल जैन राजाओं के शिलालेख पाए जाते हैं। तो ये जो खंडगिरी की गुफा है या उदयगिरी की गुफा है, आपसे प्रश्न पूछ लेगा कि ये किस धर्म से संबंधित है, बौद्ध धर्म से या जैन धर्म से या वैष्णव धर्म से या शैव धर्म से। तो जो ये आप लोग बताइए जरा, ये उदयगिरी की जो पहाड़ी है, जो खंडगिरी की पहाड़ी है, ये किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से, जैन धर्म से, शैव धर्म से, वैष्णव धर्म से? बताइए एक बार जरा, जल्दी से उत्तर बताइए आप लोग। खंडगिरी की गुफा या पहाड़ी या उदयगिरी की गुफा या पहाड़ी जो उड़ीसा में भुवनेश्वर के पास स्थित है, ये किस धर्म से संबंधित है? बताइए आप लोग। ये है किस धर्म से संबंधित है? बोला जल्दी बोला आप लोग, बोलिए। सभी लोगों को बताना है किससे संबंधित है ये, किस धर्म से संबंधित है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, इधर ध्यान दिके आप लोग उत्तर बताइए। हम्म, प्रेम। और कौन बताएगा? बताइए, सभी लोग बताइए, एक तरफा आप लोग बताइए किससे संबंधित है ये। ये है किससे संबंधित है?
ये है किससे संबंधित है? तो ये जैन धर्म से संबंधित है। ये है जैन धर्म से संबंधित है, ठीक, ध्यान रखिएगा आप लोग। और एक बात और ध्यान दीजिएगा आप लोग, खारवेल जैन राजा के शिलालेख पाए गए हैं। एक राजा है और इस राजा का नाम है खारवेल, और इसका यहाँ पे क्या पाया गया है? शिलालेख। शिला मतलब शिला यानी पत्थर या पाषाण, और उस पर इसने, इस खारवेल ने कुछ लेख लिखवाए। क्या लिखवाए? कुछ लेख लिखवाए हैं। आगे कहा जा रहा है कि शिलालेखों के अनुसार ये गुफाएं जैन मुनियों के लिए थी। किसके लिए थी? जैन मुनियों के लिए थी, यानी जैन भिक्षुओं से संबंधित थी ये गुफाएं, जो उदयगिरी या खंडगिरी की गुफाएं हैं। इनमें से कई मात्र एक कक्ष की बनी हुई है, एक ही कक्ष कई गुफाओं में है, जो जैन मुनि जहां पे रह रहे हैं। कुछ गुफाओं को बड़ी चट्टानों में पशु के आकार का देकर बनाया गया है, पशुओं की आकार की गुफाओं का निर्माण किया गया है। बड़ी गुफाओं में आगे स्तंभों की कड़ी बनाकर भी गुफाओं का निर्माण किया गया, गुफाओं का निर्माण किया गया। आगे बढ़िए, कुछ इसमें आगे आपको ये थोड़ा सा जो चित्र मिलेगा वो इसी प्रकार से इसमें है, तो इसी प्रकार से यह चित्र आपको देखने को मिलेगा। इसको मैं थोड़ा सा दिखाता हूं आपको। इसी प्रकार से आपको देखने को मिलेगा। ये स्तूप है और ये सांची का महास्तूप है। ये सांची का क्या है? ये महास्तूप है। इसका आकार प्रकार आप लोग इसी तरीके से देख सकते हैं। ये सांची का महास्तूप है, इसी तरीके से आप देख सकते हैं, ठीक। ये सांची का महास्तूप है। इसमें कुछ कुछ भागों को मैं आपको बताते चलूंगा, आप लोग यहाँ पे ध्यान से केंद्रित होकर देखिएगा, क्योंकि यह चित्र इसी तरीके से यहाँ पे बना हुआ है तो इसे दूसरे फॉर्मेट में नहीं किया जा सकता। अब यहाँ पे आप लोग देखिए तो आपको देखने को मिलेगा, ये आपको ये वेदिका बनी हुई मिली है, ये लकड़ी की वेदिका यहाँ पे बनी हुई, ये एक तरीके से तोरण द्वार आपको मिलेगा। और ये पूरी तरीके से जो संरचना आपको मिल रही है यहाँ पे, ये उल्टे कटोरे की भांति ये संरचना आपको दिखाई पड़ रही होगी।
और यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे जैसे उस दिन हमने आपको बताया था, ये जो भाग आपको यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है यही है गर्भगृह, ये वाला भाग, यहीं पे देवता की मूर्ति रखी जाती है। जो बौद्ध धर्म से संबंधित महात्मा बुद्ध हैं उनकी मूर्ति यहाँ पे रखी जाती है। और यहाँ पे एक यहाँ पे एक आप लोग देखेंगे तो लोहे की ईएसटी लगी हुई है। इसमें आप लोग देखेंगे यहाँ पे ऊपर में तो ये तीन छत्र लगे हुए, तीन छत्र लगे हुए हैं, इसको ध्यान रखिएगा, एक दो तीन, ये तीन छत्र आपको लगे हुए हैं, ठीक। तो इसके बारे में आपने इस महास्तूप को देखा, इस महास्तूप को देखा, और ये देखिए आप लोग कुछ इस तरीके के आपको यहाँ पे तोरण द्वार मिलेंगे, इस तरीके से इतने भव्य तोरण द्वार मिलेंगे। थोड़ा सा आगे देखिए और एक प्रतिमा मैं आपको और दिखाता हूं। इस प्रतिमा को देखिए, ये पद्मासन मुद्रा में भगवान बुद्ध की आपको ये इमेज देखने को मिलेगी। पद्मासन मुद्रा में, कई मुद्रा में भगवान बुद्ध की प्रतिमाएं आपको देखने को मिल रही हैं। देखिए ये पद्मासन मुद्रा में किस तरीके से, पद्मासन मुद्रा में यानी महात्मा बुद्ध को यहाँ पे पलथी मार के बैठा हुआ दिखाया गया है, इसी को पद्मासन मुद्रा बोलते हैं। इसी को क्या बोलते हैं? इसी को पद्मासन मुद्रा बोलते हैं। ध्यान से देखिएगा इसको। और ये पद्मासन मुद्रा की जो यहाँ पे प्रतिमा मिल रही है वो कहाँ से मिल रही है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। पद्मासन मुद्रा में जो महात्मा बुद्ध की यह प्रतिमा मिल रही है वो कहाँ से मिल रही है, बताइए आप लोग। अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों ने देखा था। हाँ, अब वो बेटा उल्टा ही था, उसमें वो उल्टा ही था, इसलिए उल्टा आप लोगों ने देखा, हम क्यों दिखाएंगे, वो उसमें बुक में वैसे ही छपा हुआ है, ठीक। और उसको तो हमने पढ़ा है, स्तूप को खूब सीधा स्तूप भी आप लोगों के बीच में पढ़ा है। अब यहाँ पे एक प्रतिमा आपके सामने है महात्मा बुद्ध की है। यहाँ पे महात्मा बुद्ध को देखिए किस तरीके से पलथी मार के बैठे हुए दिखाया गया है, ठीक। पलथी मार के आसन धारण किए हुए महात्मा। हाँ हाँ भाई, पद्मासन मुद्रा में बैठेगा तो क्या है, भोजन थोड़ा ना करेगा, क्यों? पद्मासन मुद्रा में बैठेगा तो, और ये भी तो देखो थोड़ा सा अभय मुद्रा में भी महात्मा बुद्ध इस तरीके से ये हाथ किए हुए यहाँ पे दिखाए गए हैं। इनका हाथ भी तो देखो थोड़ा सा आप लोग देखो, ये पद्मासन, ऐसा लग रहा है कि ध्यान मुद्रा में है। पद्मासन मुद्रा का मतलब ध्यान मुद्रा में है, ठीक। पद्मासन मुद्रा का मतलब क्या हुआ, ध्यान मुद्रा में है, देख लिया ना। और कहां से मिली हुई है यह प्रतिमा? हाँ, मथुरा के पास बनी है यह प्रतिमा। और सभी लोगों ने एक तरफ से बताया, इसमें केवल आकांक्षा बता रही हैं कि भुवनेश्वर से यह प्रतिमा मिली हुई है, शायद ये भुवनेश्वर पे ही अभी रुकी हुई है। थोड़ा हम लोग आगे बढ़ गए हैं।
भुवनेश्वर को छोड़ दिया हम लोगों ने, खंडगिरी उदयगिरी को छोड़ दिया। अब थोड़ा आगे बढ़ चुके हैं हम लोग बेटा, थोड़ा हम लोग आगे बढ़ चुके हैं, ठीक। और देखिए यहाँ पे स्पष्ट रूप से लिखा भी है, ये देखिए, पद्मासन में बुद्ध कटरा टीला, कटरा एक स्थान है और यह स्थान आप लोग जानते ही हैं, कटरा टीला है। और इसी यह टीला कहाँ से मिला है? इसी मथुरा से मिला हुआ है। और मथुरा आज जिला भी तो है एक, मथुरा आज जिला भी तो है, आगरा के समीप है। मथुरा वृंदावन से कौन यहाँ पे अपरिचित है भाई? यहाँ पे एक बांके बिहारी का बहुत प्रसिद्ध मंदिर है, बांके बिहारी का मथुरा वृंदावन में बहुत प्रसिद्ध मंदिर है ना। वहाँ पे कभी चश्मा लगा के मत जाइएगा, चश्मा लगा के जाएंगे तो फिर वहाँ पे जो बंदर हैं उनको फिर कोल्ड ड्रिंक पिलाना पड़ेगा आपको, फ्रूटी पिलाना पड़ेगा, फिर आपका चश्मा मिलेगा, ठीक। तो वहाँ पे दर्शन करने जाइएगा तो चश्मा निकाल के थैली में रख लीजिएगा। इतने चालाक बंदर हैं, मंदिर के आसपास में ही वहाँ पे रहते हैं कि आपका चश्मा निकाल लेंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा। मैं तो एक बार वहाँ पे एक बारात में गया था, एक शादी में गया था, मैरिज में गया था, तो थोड़ा पहले पहुँच गया, तो मैंने कहा चलो बांके बिहारी मंदिर का दर्शन कर लेते हैं। कुछ लोगों ने कहा भैया ऐसा करना कि चश्मा थैली में रख लेना, हमके यार बंदर ही तो निकालेंगे, पकड़े रहेंगे थोड़ा चश्मा को। और उसमें दर्शन वर्शन सब कुछ कर लिया, दर्शन करके प्रसाद चढ़ा के आए और करीब करीब 100-200 मीटर मंदिर से दूर निकल गए और चश्मा निकल गया, पता ही नहीं चला। जब देखे तो कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा है, आंखें ही नहीं है, उठा ले गया बंदर। मैंने कहा अरे ये कैसे हो गया? तो वहां दीवार पे जाके बंदर बैठा और वो चिढ़ा रहा है और वो ऐसे चश्मा ऐसे चश्मा निकाल के अपने हाथों में रख रहा है और दांत के नीचे उसको दबाने का प्रयास कर रहा है। ये तो बड़ा मुश्किल हुआ, अभी तो पूरी बारात पड़ी हुई है, चश्मा बनवाया भी नहीं जा सकता इतनी जल्दी, कम से कम 2-4 घंटे लगेगा, वो भी 8-8 बज ही गया था। मैंने कहा भैया किसी तरीके से इससे चश्मा, तो वहाँ पे क्या होता है बच्चे तुरंत आ जाते हैं, कुछ बच्चे जो एक्सपर्ट हैं वो आ जाते हैं, तो वो चश्मा आपको दिला देते हैं, वो उसका ठेका लेते हैं, 100-200 रुपये, 300 रुपये, तो उनको पैसे दीजिए, उसी में वो फ्रूटी या केले वगैरह ले आते हैं और फिर दिला देते हैं। थोड़ा तो होशियार रहिएगा आप लोग, कभी जाइएगा वहाँ पे तो। यही है मथुरा टीला, थोड़ा सा होशियार होकर दर्शन कीजिएगा। ऐसे ही अयोध्या में भी है हनुमानगढ़ी पे।
वहाँ पे भी बहुत सारे बंदर रहते हैं, बहुत सारे हनुमान जी रहते हैं। तो हालांकि जिस तरीके से ये मथुरा के बंदर तेज हैं उस तरीके से अयोध्या के तो नहीं तेज हैं, क्योंकि मैं वहीं का हूँ तो आना जाना अयोध्या तो लगा ही रहता है, हमारे घर से बहुत दूर नहीं है अयोध्या। वहाँ पे ऐसा नहीं है। हाँ, लड्डू वड्डू लिए हैं तो वो लड्डू वगैरह छीन सकते हैं, ये बात हो सकती है। तब आइए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, मथुरा पहुंचते हैं और देखते हैं ये जो पद्मासन मुद्रा में महात्मा बुद्ध की मूर्ति मिली हुई है, इसकी क्या विशेषता है, क्या खासियत है, कैसे यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो एक बात तो आप लोगों को पता ही हो गई 200% कि महात्मा बुद्ध की जो मूर्ति एक मिली हुई है वह मथुरा से मिली हुई है और वह पद्मासन मुद्रा में मिली हुई है। इतनी बात आपको कंफर्म है, ठीक। अब आगे आइए देखिए, आरंभिक ऐतिहासिक काल में मथुरा मूर्ति उत्पादन का एक विशाल केंद्र था। मथुरा मूर्ति उत्पादन का एक विशाल केंद्र था, यानी मूर्ति बनाने का यहाँ पे बहुत सारी मूर्तियों का निर्माण होता था। यही कहा जा रहा है कि मूर्ति उत्पादन का एक बहुत बड़ा केंद्र है मथुरा, और वहां से कई मूर्तियां मिली हैं। कुषाण काल तक की जो पुरानी मूर्तियां मिली हैं उनमें मथुरा से मिली मूर्तियों की संख्या भी काफी अधिक है। अब यहाँ पे एक शब्द आया कुषाण, ठीक ना। तो कुषाणों का मतलब किससे है? कुषाणों का मतलब विदेशी शासकों से है। और ये जो कुषाण शासक थे ये चीन के थे। चीन में आंतरिक विच्छेद की एक भावना आई, फलतः वहां का जो यूची कबीला था उसको वहां के क्षेत्रीय शासकों ने पराजित कर दिया। फिर उसका रुख भारत की तरफ हुआ। ये पश्चिमी चीन का क्षेत्र था जहां पे ये कुषाण लोग स्थित थे। वहां से होके ये भारत आए और जब भारत आए तो भारत के उत्तर भारत में, भारत के पश्चिमी भारत में इन्होंने अपने साम्राज्य की स्थापना की। खास करके खास करके उज्जैन में इन्होंने अपना क्षेत्र स्थापित किया। कई शाखाएं इनकी आई थी भारत में। कुछ ने मथुरा में अपने राज्य की स्थापना की और राजधानी बनाया, कुछ मालवा में रुक गए, कुछ अन्य क्षेत्रों में तक्षशिला में रुक गए। इसका जो प्रसिद्ध शासक होता है वो कुषाणों का, वह कनिष्का होता है। और कनिष्क महात्मा बुद्ध एवं बौद्ध धर्म का बहुत बड़ा संरक्षक है, यानी अपने दरबार में संरक्षण देता है बौद्ध धर्म को। और आप लोगों ने देखा होगा कि जो बौद्ध धर्म है, बौद्ध धर्म से संबंधित विभिन्न बौद्ध सभाएं हुई हैं। क्या हुई हैं? कई बौद्ध सभाएं हुई हैं। बौद्ध सभा का मतलब आप लोग समझ रहे हैं ना, बौद्ध सभा, बौद्ध सभाएं हुई हैं, बौद्ध सभाएं हुई हैं, इन्हीं को बौद्ध संगीति के नाम से जानते हैं हम लोग। अब एक बौद्ध सभा का हम लोग नाम ले गए यहाँ पे, चूंकि कुषाणों से संबंधित बौद्ध धर्म के परिप्रेक्ष्य में जो यहाँ पे मूर्ति कला का विकास हुआ उसको हम लोग देख रहे हैं, तो उससे थोड़ा सा हमारी समझ में व्यापक रूप से आ जाएगा। अब जो चौथी बौद्ध सभा है उसका जो आयोजन करवा रहा है, उसका आयोजन यही कनिष्का ही तो करवा रहा है। कौन इसका आयोजन करवा रहा है? इसका आयोजन यही कनिष्क ही तो करवा रहा है। और इसका यह है जो आयोजन करवा रहा है वो कश्मीर के कुंडलवन में करवा रहा है। कहाँ करवा रहा है? कश्मीर आप लोग जानते हैं ना, कश्मीर एक संघ शासित प्रदेश है, जम्मू कश्मीर नहीं, लद्दाख और कुछ इस समय बना है ना। तो ये जो कश्मीर है, इस कश्मीर में एक पहाड़ी है, एक गुफा है और इसका नाम है कुंडलवन। इसी गुफा में इस चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया। तो अगर ये महात्मा बुद्ध और बौद्ध धर्म को संरक्षण नहीं देता तो ये बौद्ध सभा को क्यों बुलाता, वो भी अपने समय काल में। तो ये बौद्ध सभा को बुलाया। और आप लोग देख रहे होंगे कि इसी चतुर्थ बौद्ध सभा में जो बौद्ध धर्म है वो दो भागों में विभाजित हो गया था, डिवाइड हो गया था, हीनयान में और महायान में। हीनयान में और महायान में। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, वो तो इतिहास का पक्ष हो गया, लेकिन कुषाणों की बात थी इसीलिए हमने थोड़ा सा आपको बताया कि आप लोग समझ जाएं कि क्यों यहाँ पे कुषाणों का नाम लिया गया। तो कुषाणों का नाम इसीलिए लिया गया क्योंकि कुषाणों ने बौद्ध धर्म को अपने समय काल में संरक्षण दिया था और महात्मा बुद्ध से संबंधित मूर्तियों का निर्माण भी करवाया था। हाँ, कश्मीर में कुंडलवन, ठीक। अब कहा जा रहा है कि मथुरा में मूर्ति बनाने का तरीका अलग किस्म का है, इसलिए यहाँ पाई गई मूर्तियां देश के अन्य भागों में बनी मूर्तियों से भिन्न हैं। एक भिन्नता देखिए, एक विशेषता देखिए यहाँ की मूर्तियों की। कहा जा रहा है कि जो मथुरा में मूर्तियां मिली हुई हैं वो अन्य क्षेत्रों की मूर्तियों से अलग हैं। और यहाँ पे मथुरा में आपको कटरा टीला हमने आपको दिखाया, जहां से जहां से महात्मा बुद्ध का पद्मासन आकृति में मूर्ति मिली हुई है। कटरा टीले से मिली बुद्ध की प्रतिमा ईसा की दूसरी शताब्दी की है, ईसा की दूसरी शताब्दी की है। लेकिन इसका मतलब ये हुआ, ये कटरा के टीले की जो महात्मा बुद्ध की पद्मासन आकृति में मूर्ति मिली हुई है, भले ही कुषाणों ने बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया, लेकिन कुषाण शासक कनिष्क ने इसका निर्माण नहीं करवाया। क्योंकि यहाँ पे बात किसकी की जा रही है? ईसा की दूसरी शताब्दी की बात की जा रही है और ईसा की फर्स्ट सेंचुरी में कुषाण शासक कनिष्क था, ठीक।
और आप आप देखोगे कि जैसे 102, 3, 4, 5, 6 ऐसे उसका समय काल है, तो दूसरी शताब्दी भी कहा जा सकता है, दूसरी शताब्दी भी कहा जाता है। पहली तो था ही, लेकिन दूसरी शताब्दी के शुरुआत में भी उसका समय काल था, उसका शासनकाल था। तो इसमें बुद्ध को दो सहायक बोधिसत्वों के साथ दिखाया गया है। अभी फिर से आपको दिखाएंगे, आप लोगों ने ध्यान से देखा नहीं उसको। वहां पे जो पद्मासन मुद्रा में महात्मा बुद्ध बैठे हुए हैं, दो सहायक उनके दोनों तरफ खड़े हुए हैं और वो बोधिसत्व हैं। एक इधर छोटे से महात्मा बुद्ध खड़े हुए हैं और एक इधर छोटे से, दाहिने बाएं दोनों तरफ वहां पे छोटे छोटे बोधिसत्व खड़े हुए हैं। अभी फिर से दिखाऊंगा आपको, फिर समझ में आ जाएगा। आप लोग ध्यान से देखा कीजिए कोई चीज, ठीक। यहाँ पे यही बताया जा रहा है, दो बोधिसत्व हैं, दो सहायक बोधिसत्व हैं, तीन नहीं है, दो बोधिसत्व हैं उसमें, ठीक। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बुद्ध पद्मासन यानी पालथी भरकर बैठे हुए हैं। देखिए अब पद्मासन मुद्रा को देखिए आप लोग, पद्मासन मुद्रा, पद्मासन मुद्रा में यहाँ पे महात्मा बुद्ध को बैठे हुए दिखाया गया है, यानी पालथी भरकर महात्मा बुद्ध बैठे हुए हैं। और देखिए एक और बात यहाँ पे क्या है, पद्मासन मुद्रा की स्थिति क्या है महात्मा बुद्ध की। देखिए उनका जो दाहिना हाथ है, इनका जो दाहिना हाथ, दाहिना हाथ का मतलब अगर इधर से देखोगे तो ये वाला हाथ, ये दाहिना हाथ है जिससे हम लोग लिख रहे हैं, जिससे भोजन करते हैं मुख्यतया। अभय मुद्रा में कंधे के स्तर से कुछ ऊपर उठा हुआ है, जैसे हमने बताया भी था कि उस समय अभय मुद्रा में दिखाया गया ना, कंधे से कुछ ऊपर उठा हुआ है, यानी ये जो आपका कंधा है इससे कुछ ऊपर उठा हुआ है, इस तरीके से है ना, ऊपर उठा हुआ का मतलब इस तरीके से पंजे खुले हुए हैं, इसी को अभय मुद्रा कहा जाता है, ठीक। इसी को अभय मुद्रा के नाम से जाना जाता है। और बायां हाथ ये देखिए, और बाएं हाथ की लोकेशन देखिए, स्थिति देखिए, बायां हाथ बाईं जांघ पर रखा हुआ दिखाया गया है। जो ये बायां हाथ है वो बाईं जांघ पर रखा हुआ दिखाया गया है, कमर पे रखा हुआ दिखाया गया है, ठीक। तो दाहिना हाथ अभय मुद्रा को प्रदर्शित करता है और बायां हाथ जांघ पे रखा हुआ दिखाया गया है। और आगे देखिए उष्णीय यानी केश ग्रंथि, एक और यहाँ पे एक वैज्ञानिक शब्दावली है आपके सामने, इसको ध्यान से देखिए आप लोग। उष्णीय यानी केश ग्रंथि को सिर पर सीधा उठा हुआ दिखाया गया है। मथुरा की मूर्तियां इस काल से हल्के आयतन और मांसल शरीर के साथ बनाई गई। मांसल मूर्तियां हैं यहाँ पे, कंधे चौड़े हैं, कंधे ये जो कंधे हैं ये चौड़े हैं काफी, ठीक। और देखिए क्या खास बात है, संगति, यहाँ पे एक शब्द आया है संगति, और आप लोग बताइए संगति का मतलब क्या होता है। मैं यहाँ पे एक शब्द आपको दे रहा हूं और ये सांस्कृतिक शब्द है, सब लोग इसको बताने का प्रयास कीजिए। संगति।
ये शब्द मैं लिख रहा हूं, संगति का तात्पर्य है, संगति का तात्पर्य है, आपको विकल्प भी दे रहा हूं, निश्चिंत रहिए, का तात्पर्य है। आपको यह प्रश्न यहां पे मिल रहा है, संगति का तात्पर्य है, आपको चार विकल्प में मिलेंगे, निश्चिंत रहिए। संगति का तात्पर्य आभूषण से है, आभूषण से है या गहना से है। संगति का तात्पर्य आभूषण से है या गहना से है। दूसरे यहां पे आपको संगति का तात्पर्य वस्त्र से है, संगति का तात्पर्य वस्त्र से है। और तीसरे संगति का तात्पर्य किससे है? हथियार से है। संगति का तात्पर्य हथियार से है। या डी में आप लोग लीजिए विकल्प एक और, संगति का तात्पर्य और किससे है? निम्न में से, निम्न में से किसी से भी नहीं है, निम्न में से किसी से भी नहीं है। अब बताइए आप लोग, निम्न में से किसी से भी नहीं है, बताइए जल्दी से। संगति का मतलब किससे है? देख लिया था क्या विनय? हम्म, और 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 किसने देखा था भाई? कुछ लोगों ने देख लिया था। अरे वाह, मतलब नजर बड़ी पैनी है आप लोगों की, नजर बड़ी पैनी है आप लोगों की। क्यों? हम्म, मानना पड़ेगा। संगति, अगर ये प्रश्न पूछ लेगा ना तो बड़ी दूर दूर तक लोग नहीं बता पाएंगे इसको। संगति का तात्पर्य, संगति का तात्पर्य। अच्छा, संगति का तात्पर्य साथी भी होता है क्या वैष्णव? हम्म, अच्छा, यहाँ पे क्या ये कौन है भाई? रूबी खान। संगीत या संगति, ये कह रही हैं जो संगीत ही होता है वही संगति होता है। अच्छा, कुछ लोग हथियार भी बता रहे हैं। हम्म हम्म, अच्छी बात है। हम्म, कुछ लोग हथियार भी बता रहे हैं, कुछ लोगों ने देख लिया है, नहीं तो बड़ा मुश्किल हो जाता है बता पाना। आप फील कीजिए, बता लेते क्या?
ठीक, तो संगति का मतलब किससे होगा? पोशाक, और ये पोशाक मुख्यतया वस्त्र से संबंधित होगा। किससे संबंधित होगा? वस्त्र से संबंधित होगा। आइए देखिए इसको, संगति को आप लोग, संगति को आप लोग देखिए एक बार। संगति, संगति, ये देखो पोशाक लिखा हुआ है ना, पोशाक मतलब वस्त्र। ठीक, पोशाक मतलब क्या हुआ? पोशाक मतलब वस्त्र हुआ। ठीक, हाँ अच्छी बात है, लगभग लगभग अब लोग समझ गए हैं, अब आप लोग नहीं भूले भूलेंगे। मतलब काफी अच्छी स्थिति आपकी दिखने लगी है। एक ही कंधे को ढकती है ये जो संगति है, ये ऐसी पोशाक है, ये एक ही कंधे कंधे को ढकती है। एक तरीके से कंधे को ढकने का मतलब वो ढक दोनों कंधे को सकती है, लेकिन उस उसको क्या है, इस तरीके से रखा गया है कि वो एक ही कंधे को ढकती है। जैसे पोशाक का मतलब यहाँ पे वस्त्र इसलिए मैं कह रहा हूं, यहाँ पे आभूषण इसलिए नहीं होगा क्योंकि आप देखिए पोशाक का मतलब भाई जो आभूषण है वो तो निश्चित रूप से ढकेगा नहीं कंधे को। तो आप लोग ये समझिए कि ढका दोनों कंधे को जा सकता है। जैसे एक साल हुआ है, दोनों कंधे को उससे ढका जा सकता है, लेकिन अगर एक कंधे को ढका जाएगा तो देखिए उसकी स्टाइल थोड़ा सा अद्भुत लगेगी, अविस्मरणीय वो चीज आपको लगेगी। तो वही यहाँ पे कहा गया है, उसे खास तौर पर बाएं हाथ से ढकते हुए दिखाया गया है, बाएं हाथ से ढकते हुए दिखाया गया है, जबकि संगति का स्वतंत्र भाग जो वक्ष स्थल को ढके हुए है, शरीर के धड़ तक ही रखा गया है। बुद्ध सिंहासन पर विराजमान है। अब एक बात और ध्यान रखिएगा, जो पद्मासन मुद्रा में महात्मा बुद्ध बैठे हुए हैं वो एक सिंहासन के ऊपर बैठे हुए हैं। आपने कल्पना की थी, हमने भी ऐसा नहीं सोचा था कि वो जो महात्मा बुद्ध हैं वो पद्मासन मुद्रा में बैठे हैं, तो निश्चित रूप से हो सकता है वो जमीन पे बैठे हो या जमीन के ऊपर कुछ भाई हो, इस तरीके से कुछ बिछौना हो उस पे बैठे हो। लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है कि एक सिंहासन पर महात्मा बुद्ध बैठे हैं पद्मासन की मुद्रा में। ध्यान दीजिएगा, ये जो महात्मा बुद्ध हैं यह एक सिंहासन पर पद्मासन की मुद्रा में बैठे हैं। साथ की आकृतियों को पद्म पाणी और वज्रपाणि बोध बोधिसत्वों के रूप में पहचाना जाता है। दो आकृतियां वहां पे दिखाई गई हैं, दो बोधिसत्वों की आकृतियां दिखाई गई हैं। इनको पद्म पाणी के रूप में जाना जाता है और इनको वज्रपाणि के रूप में जाना जाता है। अब मान लो यही आपसे प्रारंभिक परीक्षा में UPSC यही प्रश्न पूछ लिया कि जो मथुरा से महात्मा बुद्ध की मूर्ति मिली हुई है उसकी निम्नलिखित विशेषता में से कौन नहीं। महात्मा बुद्ध को पद्मासन मुद्रा में बैठा हुआ दिखाया गया, सही हो गया पहला पॉइंट।
दूसरा पॉइंट, महात्मा बुद्ध एक सिंहासन पर विराजमान नहीं है, गलत हो गया, सिंहासन पर विराजमान हैं। और बहुत सारे लोग पद्मासन मुद्रा की जैसी ही बात आ जाएगी ना, तो ऐसे ही बहुत सारे लोग कहेंगे अरे पद्मासन मुद्रा में तो स्वाभाविक है यार, क्यों बैठेंगे सिंहासन पर, सारे लोग इसी को टिक करेंगे। और ऐसे ही प्रश्न बनाता है UPSC. और यहाँ पे ये भी अगर पूछ लिया कि महात्मा बुद्ध को एक संगति पोशाक धारण किए हुए दिखाया गया है, पोशाक, तो लोग कहेंगे यार पद्मासन मुद्रा में बैठा हुआ है महात्मा बुद्ध, तो क्यों भाई पोशाक क्यों धारण करेगा। तो ये बात थोड़ा सा आप लोग याद रखिएगा। और यहाँ पे दोनों तरफ, एक तरफ पद्मपाणि बोधिसत्व और दूसरी तरफ वज्रपाणि बोधिसत्व की मूर्ति भी है, ये भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि एक के हाथ में पद्म, आप ध्यान रखिएगा, एक जो बोधिसत्व हैं, ये जो बोधिसत्व हैं इनको ध्यान में रखिएगा, इनके हाथ में क्या है, पद्म है। और पद्म का मतलब क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, कुछ शब्द आपको ऐसे यहाँ पे मिलेंगे कि कभी वो आपने सुना नहीं होगा, वो आपने शब्द यहाँ पे सुने नहीं होंगे। तो एक शब्द आपको मिल रहा है पद्म, और इसी से इनका नाम जो बोधिसत्व है इनका पद्मपाणि नाम पड़ गया था। और पद्मपाणि का मतलब क्या होता है, कमल होता है, ठीक। और दूसरे के हाथ में वज्र है, दूसरे के हाथ में वज्र है, इसीलिए इनका नाम क्या पड़ गया बोधिसत्व का, वज्र प्राणी इनका नाम पड़ गया। और वे मुकुट पहने हुए हैं और दोनों मुकुट पहने हुए हैं, और इनका प्रभा मंडल भी दिखाया गया है, वो बहुत बड़ा है प्रभा मंडल। और संकेंद्रित वृत्त में सरल ज्यामितीय या कोणीय रूप से उड़ती हुई दो आकृतियां दिखाई गई हैं। अभी आप आपको एक बार पुनः चित्र दिखाएंगे और चित्र दिखाने के बाद में तमाम सारी बातों को आपको बताएंगे। <clears throat> एक बार इस चित्र को हम लोग अभी देखेंगे, लेकिन पहले इसको हम लोग पढ़ लेते हैं। बहुत सारी विशेषताएं यहाँ पे हैं इस पद्मपाणि के परिप्रेक्ष्य में, या महात्मा बुद्ध की जो पद्मासन मुद्रा यहाँ पे मिली हुई है, ठीक। थोड़ा सा क्वालिटी छोटी करनी पड़ेगी क्योंकि थोड़ा सा और दिख रहा होगा, ज़्यादा देर तक ऐसा नहीं होगा, थोड़ी देर तक ऐसा होगा, चार पांच लाइन की बात है। तो इतना तो आप लोग एडजस्ट कर ही लेंगे ना, क्योंकि आप लोग अब बहुत समझदार हो चुके हैं। क्यों, आइए देखते हैं इसको। अब ये पद्म और कमल वाली बात देख ली और वज्र वाली बात देख ली, ठीक। और यहाँ पे इनको मुकुट पहने हुए दिखाया गया है। और कहा जा रहा है जो महात्मा बुद्ध हैं, बुद्ध के सिर के चारों ओर जो प्रभा मंडल दिखाया गया है वो बहुत बड़ा है, वो बहुत बड़ा है। प्रभा मंडल के ऊपर कोणीय रूप से उड़ती हुई दो आकृतियां दिखाई गई हैं। वह चित्र की सीमा के भीतर काफी गति को दर्शाती हैं। आकृतियों में पूर्व की कठोरता के स्थान पर नम्यता आ चुकी है, उन्हें अधिक पार्थिव रूप दे दिया गया है। शरीर के मोड़ों को इतनी सुकोमलता के साथ उकेरा गया है कि मानो वह नारी आकृति हो। जो ये महात्मा बुद्ध की पद्मासन मुद्रा में वास्तव में ये जो मूर्ति आप देख रहे होंगे, ऐसा लग रहा होगा कि ये किसकी मूर्ति हो, ये नारी की मूर्ति हो, क्योंकि इसमें कोमलता को दिखाया, सुकोमलता को दिखाया गया है। और यही मथुरा के मूर्तिकारों द्वारा निर्मित पुरुष और स्त्री आकृतियों का, स्त्री आकृतियों का विशिष्ट अंतर है, यही विशिष्ट अंतर है। पद्मासन लगाकर सीधे बैठे हुए बुद्ध की प्रतिमा रिक्त स्थान में गति उत्पन्न करती है। चेहरा मांसल है महात्मा बुद्ध का, जो कपोलों के साथ गोल है, चेहरा गोल है इसमें। और देखो पेट स्टमक कुछ आगे निकला हुआ है, जो पेट है वो कुछ आगे निकला हुआ है। भाई खाते पीते रहे होंगे महात्मा बुद्ध, आपने देखा ही किस तरीके से सूकर माधव खाया था कि डिसेंट्री होने लगी। यानी जब महात्मा बुद्ध भोजन करते थे तो ठीक ठाक भोजन करते थे। अब इस चित्र के माध्यम से भी यह दिखाया गया है। और जैसे अंतिम अवस्था में उनके मित्र सुभद्र ने भी जो खिलाया था सूकर माधव, वो भी खूब खाया था महात्मा बुद्ध ने, ठीक। लेकिन वह नियंत्रित है। यह ज्ञातव्य है कि मथुरा में कुषाण काल की प्रतिमाओं के अनेक नमूने मिले हैं, परंतु यह मूर्ति परिवर्ती कालों में बुद्ध की प्रतिमा के विकास को समझने की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण भी है। अब आगे थोड़ा सा उस हम लोग प्रतिमा को एक बार फिर से देखते हैं, महात्मा बुद्ध की प्रतिमा को, तो थोड़ा सा और स्पष्ट हो जाएगा ये। अब देखिए यहाँ पे एक सिंहासन की स्थिति भी दिखाई गई है। ये सिंहासन आप देखिए, यह सिंहासन नीचे आप देखिए, ये सिंहासन दिखाई पड़ा आप लोगों को, ध्यान से देखिएगा। ये नीचे जो यहाँ पे बना हुआ है, मैंने आपको बताया कि सिंहासन के ऊपर पद्मासन मुद्रा में बैठे हुए हैं। तो ये सिंहासन आपने देखा, ये महात्मा बुद्ध पलथी मारकर बैठे हुए हैं, यानी योगासन मुद्रा में बैठे हुए हैं, यानी आप कह सकते हो पद्मासन मुद्रा में बैठे हुए हैं। और ये आप देखिए, अब एक एक बातों को आप लोग देखिए यहाँ पे, ये महात्मा बुद्ध का बायां हाथ है ना, इधर से हम लोग ऐसे होंगे तो ये बायां हाथ हो जाएगा। अब ये जो बायां हाथ है इसको आप लोग देख रहे होंगे तो यहाँ पे ये कमर पे रखे हुए हैं महात्मा बुद्ध, ठीक। और ये जो दाहिना हाथ है, दाहिना हाथ को अभय मुद्रा में ये महात्मा बुद्ध उठाए हुए हैं और ये जो पंजे हैं इसको इस तरीके से खोला हुआ है इन्होंने, ठीक। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो दो यहाँ पे बोधिसत्व के दर्शन आपको हो रहे होंगे, एक बोधिसत्व इधर है, एक बोधिसत्व इधर है।
एक को पद्म पाणी के नाम से जाना गया क्योंकि वो पद्म यानी कमल धारण करते हैं, और एक को किसके नाम से जाना गया? एक को वज्रपाणि के नाम से जाना गया क्योंकि वो वज्र को धारण करते हैं। ठीक, यही है महात्मा बुद्ध की यह मूर्ति जो अभय मुद्रा, जो परमासन पद्मासन मुद्रा या योगासन मुद्रा को प्रदर्शित करती है। ठीक, अब आप लोगों ने स्पष्ट रूप से इसका अध्ययन कर लिया। अब ये जो मथुरा से ये इस टीले से इनकी मूर्ति मिली हुई है, यह कभी आपको भूलेगी नहीं। मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को भूलेगी, मुझे नहीं लगता निश्चित रूप से कि अब आप लोगों को यह कभी यह मूर्ति भूलेगी। ठीक, तो इसको अच्छे से एक बार मन में रिवीजन कीजिए एक बार, क्या है पद्मासन मुद्रा की महात्मा बुद्ध की मूर्ति। और अब अगली महात्मा बुद्ध की मूर्ति देखते हैं। अब बुद्ध मुख की प्रतिमा, बुद्ध के समान मुख की प्रतिमा एक मिली हुई है, और यह कहां से मिली हुई है भैया? ये देखो आप लोग, ये तक्षशिला से मिली हुई है। ये कहां से मिली हुई है? यह तक्षशिला से मिली हुई है। तक्षशिला, यही वो तक्षशिला है जिस विश्वविद्यालय का प्राचार्य आचार्य कौटिल्य था, चाणक्य था, भारत का मैकियावेली था, है, भारत का विष्णुगुप्त था, कई नाम है उसके। इसी विश्वविद्यालय में तो ले जाके चंद्रगुप्त मौर्य को शिक्षा दिलवाई थी ना, तक्षशिला विश्वविद्यालय ही है। तक्षशिला गंधार महाजनपद की राजधानी भी है। अब यहां से एक बुद्ध मुख की प्रतिमा मिली हुई है। इस बुद्ध को आप लोग देखेंगे तो इसका जो सौंदर्य है उससे निश्चित रूप से आप लोग इंप्रेस होंगे। एक बुद्ध मुख मिला हुआ है, देखिए महात्मा बुद्ध का मुख मिला हुआ है, वास्तव में आप लोग इंप्रेस हो जाएंगे। क्या कलाकारी है, कितनी अद्भुत कलाकारी है। देखिए आप लोग, कितनी अद्भुत कलाकारी है, कितनी अद्भुत। देखिए आप, जैसे कोई आपसे कुछ कह रहा हो, जैसे कोई देख रहा हो, कितनी अद्भुत प्रतिमा है, कितनी अद्भुत प्रतिमा है महात्मा बुद्ध की। आप देखिए महात्मा बुद्ध की कितनी अद्भुत, देख सकते हैं आप लोग। और केवल मुख ही है बस, यहाँ पे केवल मुख ही मिला हुआ है। और ये कहां से मिला हुआ है ये भी याद करते रहिएगा, नहीं तो प्रतिमा ही देखते रहिए। कहां से मिला हुआ है? तक्षशिला से। कहां से मिला हुआ है? तक्षशिला से मिला हुआ है। हम्म, तक्षशिला से मिला हुआ है। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं।
अब इसको थोड़ा सा पढ़ते भी हैं, यही बुद्ध मुख है। यहाँ पे साइड में भी आप अब इसको कई प्रकार से यहाँ पे दिखाया गया है, थोड़ा सा पढ़ते रहेंगे और चीजों को समझते रहेंगे। ये देखिए एक एक का यहाँ पे देखो, ये जो कमंडल है, आभा मंडल है, इसका वर्णन पहले करेंगे और इनकी आंखों के प्रति, आंखों की स्थिति, मस्तक की स्थिति, इनके ललाट की स्थिति को देखेंगे। यहाँ पे ये इनका जो एक तरीके से ये चिक्स है, इसकी स्थिति को देखेंगे हैं। और इसके वर्णन को आइए देखते हैं क्या खास बात है। जो यह प्रतिमा मिली हुई है, मुखमंडल मिला हुआ है महात्मा बुद्ध का, ये कहाँ से मिला हुआ है? अब अच्छा, इस इससे आप लोग इससे थोड़ा सा ये जो यहाँ पे महात्मा बुद्ध की हेयर स्टाइल ये दिखाई गई है, इससे क्या आपको प्रतीत हो रहा होगा, जरा सोचो आप लोग। ये जो हेयर स्टाइल यहाँ पे महात्मा बुद्ध की दिखाई गई है, इससे जरा एक बार आप लोग सोचो कि ये कैसी हेयर स्टाइल है। मैंने कई बार आपको आपकी ही क्लास में बताया हुआ है आपको, और अभी थोड़ी देर पहले ये भी बताया कि ये जो प्रतिमाएं हैं ये कुषाण शासकों ने बनवाई थी और इस पर जो प्रभाव दिखाई पड़ रहा है वो विदेशी प्रभाव दिखाई पड़ रहा है। और आप लोगों ने देखा भी कि यह प्रतिमा गंधार से मिली हुई है, यानी गंधार प्रदेश की राजधानी तक्षशिला से मिली हुई है। कई बार मैं आपको बताता हूं कि जो गंधार प्रदेश है उसी में कनिष्का ने एक एक शैली का विकास किया था जिसको गंधार शैली के नाम से जानते हैं। ठीक, अब उसी स्टाइल में यह मूर्ति बनी हुई है। अब देखिए यहाँ पे महात्मा बुद्ध के जो बाल हैं, जो केस हैं, वो कैसे दिखाए गए हैं, जरा बताइए कमेंट करके तो आप लोग। महात्मा बुद्ध के जो बाल हैं वो कैसे हैं, जल्दी से बताइए कैसे हैं महात्मा बुद्ध के बाल, हिंदी में बताइए आप लोग। हाँ, गंधार शैली में ये प्रतिमा आपको मिलेगी, तक्षशिला से मिली हुई है, गंधार प्रदेश की ही राजधानी तक्षशिला है। बताइए जरा सा कैसे ये हेयर स्टाइल है। इन बालों से तो प्रभावित हो जाएंगे आप लोग, और कौन नहीं प्रभावित होगा भाई, स्टाइल ही इतनी अद्भुत है। तो कैसे बाल दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, घुंघराले बाल दिखाई दे रहे हैं, घुंघराले बाल दिखाई दे रहे हैं। अब आइए ये देखिए, ये यहाँ पे शब्द भी तो लिखा है, आप लोग क्यों नहीं बोले? ये बुद्ध के घुंघ, ये देखिए बिल्कुल ये शब्द लिखा हुआ है, ये देखिए घुंघराले लिखा हुआ है क्या, घुंघराले।
ये देखिए, घुंघराले शब्द लिखा हुआ है। अब आइए पढ़ते हैं इसको। तो ये महात्मा बुद्ध का जो मुखमंडल मिला हुआ है, आइए इसकी खास खास बातों का अध्ययन करते हैं। आज के पाकिस्तान यानी वर्तमान में पाकिस्तान में एक क्षेत्र स्थित है और इस क्षेत्र को हम लोग प्राचीन काल में गंधार महाजनपद के नाम से जानते हैं और यहीं पर तक्षशिला स्थित है और इसी गंधार प्रदेश की राजधानी तक्षशिला है। और यहाँ से महात्मा बुद्ध की एक प्रतिमा मिली हुई है मुखमंडल के रूप में। यह प्रतिमा ईसा की दूसरी शताब्दी के कुषाण काल की है। कब की यह प्रतिमा है? ये ईसा की दूसरी शताब्दी की है, यानी बीसी की नहीं है, ईस्वी सन की है। यानी 101 2 3 4 5 6 7 8 इस यानी दूसरी शताब्दी की यह प्रतिमा है। यानी कुषाणों ने इस प्रतिमा को बनवाया था, यानी कुषाणों ने इस प्रतिमा को बनवाया था, इस प्रतिमा को बनवाया था। ठीक, यह प्रतिमा गंधार काल में विकसित अनेक चित्रात्मक परिपाटियों का मिला-जुला रूप है। यानी काफी एक तरीके से मिश्रित कला का प्रतिनिधित्व यह प्रतिमा कर रही है। प्रतिमा के स्वरूप में कई यूनानी रोमन तत्व पाए जाते हैं। अब मिश्रित जो रूप पाया जाता है वो यूनान या रोमन का पाया जाता है। ठीक, बुद्ध के शीर्ष में अनेक यूनानी किस्म के तत्व हैं। बुद्ध के शीर्ष में यानी ऊपरी जो भाग है महात्मा बुद्ध का, यहाँ पे क्या पाया जा रहा है? यहाँ पे अनेक यूनानी किस्म के तत्व पाए जा रहे हैं जो समय के साथ विकसित हुए हैं। बुद्ध के घुंघराले केस घने हैं। देखो बाल घुंघराले हैं और घुंघराले होने के साथ में ऐसा नहीं कि बाल हमारी तरह हैं ही नहीं, खूब बाल हैं, बाल भी घुंघराले हैं और खूब हैं। <clears throat> लेकिन ऐसा नहीं है कि वास्तव में महात्मा बुद्ध के सर में इतने बाल रहे होंगे और घुंघराले घुंघराले बाल रहे होंगे, ऐसा नहीं है। ये तो बनाया जा रहा है, एक कल्पना करके बनाया जा रहा है, क्योंकि ये जो स्टाइल है, ये जो शैली है, ये गंधार शैली है और इस पर रोमन प्रभाव आपको दिखाई पड़ रहा है। तो रोमन प्रभाव अपने यानी रोमन शैली के जो विशेषज्ञ रहे होंगे, जो कलाकार रहे होंगे, वो अपनी स्टाइल में ही तो मूर्ति बनाएंगे। वो सोचते हैं कि महात्मा बुद्ध के जो हेयर रहे हैं वो काफी ज्यादा रहे हैं और काफी घुंघराले रहे हैं, वो ऐसा सोचते हैं। ठीक, केश घने हैं और सिर में सिर को तेज और रेखीय परत से ढके हुए हैं। मस्तक समतल है, जो मस्तक है वो काफी समतल है, ऐसा नहीं कि बहुत चौड़ा मस्तक है ना, काफी समतल है। और उसमें बड़ी बड़ी पुतलियां वाली आंखें, बड़ी बड़ी पुतलियां वाली आंखें, समझ रहे हैं ना आप लोग। आंखें अधमिची अधमिची दिखाई गई हैं, मतलब जो आंखें हैं वो पूरी तरीके से खुली नहीं दिखाई गई हैं ना, यही तो कहा जाएगा, नहीं तो कहा जाएगा पूरी खुली आंखें दिखाई गई। आंखें हल्का हल्का खुल रही हैं, हल्का हल्का। अब यही महात्मा बुद्ध के इस मुखमंडल को क्या करती हैं, ये आंखें आकर्षित बनाती हैं। ठीक, जो चेहरा और कपोल है वो भारत के अन्य भागों में पाई गई प्रतिमाओं की तरह गोल नहीं है। गांधार क्षेत्र की आकृतियां अब देखो गोल नहीं है, अन्य क्षेत्रों में जो भगवान बुद्ध की मूर्तियां मिली या उनका मुखमंडल मिला वो गोल मिला, लेकिन ये जो गंधार क्षेत्र में महात्मा बुद्ध की मूर्ति मिली ये गोल नहीं है, ध्यान रखिएगा। और गोल नहीं है तो इसका मतलब क्या है, चेहरा कपाल कुछ अन्य भागों में पाई गई मूर्तियों के समान नहीं है। थोड़ा सा आप लोग अगर अफगानिस्तान के कल्चर में जाएंगे या मध्य एशियाई कल्चर में जाएंगे और इस समय आप लोग देखेंगे, जैसे पाकिस्तान में ही आप लोग चले जाइए, वहां के पुरुषों को देखिए, वहां की महिलाओं को देखिए, अफगानिस्तान में देखिए, कजाकी कजाकिस्तान में देखिए, तजाकिस्तान में देखिए, किर्गिस्तान में देखिए, यहाँ के लोग आपको आकर्षित करेंगे क्योंकि ये गोल मटोल नहीं है। इनकी जो काया है वो काफी छरहरी है, काफी हष्ट पुष्ट, काफी लंबे लोग हैं ये। चाहे इनकी नाकें हों, चाहे इनकी भौं हों, चाहे इनकी आंखें हों, चाहे इनका मुखमंडल हो, यह औरों की अपेक्षा ये थोड़ा सा नुकीला आपको दिखाई पड़ेगा। और जो नुकीला होगा वो थोड़ा सा क्या होगा, वो उसके सौंदर्य को बढ़ाने का काम करता है। और गंधार शैली में जो मूर्तियां बनी वो इसी तरीके से तो इम्प्रेस कर रही हैं, क्योंकि गंधार क्षेत्र किसका है, पाकिस्तानियों का है वर्तमान में। जो तक्षशिला है वो पाकिस्तानियों का है। तो यही कहा जा रहा है यहाँ पे। आज भी आप देखोगे तो ये विशेषता आपको देखने को मिलेगी। या कोई आसपास में अफगानी आपके आसपास में हो, कोई पाकिस्तानी आपके आसपास में हो, तो आप लोग समझ सकते हैं उसको। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आंखों को देख लिया, चेहरे को देख लिया, और गंधार क्षेत्र की आकृतियों में कुछ भारीपन दिखाई देता है। कान और विशेष रूप से उनके लटके हुए भाग ललरी लंबे हैं। रूप के प्रस्तुतिकरण में रैखिकता और बाहरी रेखाएं तीखी हैं। सतह समतल है। आकृति बहुत भाव भावाभिव्यक्त भावा विभंजक है। प्रकाश और अंधेरे के पारस्परिक प्रभाव पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया गया है।
और क्या है भैया? मुखमंडल प्रतिरूपण त्रियामी है, हैं? एके मेनियाई, पार्थियाई, बैक्टीरियाई परंपराओं की विभिन्न विशेषताओं का स्थानीय परंपरा के साथ सम्मेलन गंधार शैली की एक प्रमुख विशेषता है। इस बात पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, इस बात पे आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। क्या कहा जा रहा है यहाँ पे? कहा जा रहा है जो हखामनी या एके मेनियाई वंश के शासक हैं, जो पार्थियाई शासक हैं, जो पहलव शासक हैं, जो बैक्टीरिया के शासक हैं, इन शासकों की जो विभिन्न विशेषताएं हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं इस गंधार शैली में। गंधार शैली की प्रतिमाओं में यूनानी रोमन परंपरा के रूप कृतिक लक्षण पाए जाते हैं, परंतु उनमें अंगों प्रत्यंगों का प्रस्तुतिकरण कुछ ऐसा भी है जिसे पूरी तरह यूनानी रोमन नहीं कहा जा सकता। अनेक बुद्ध तथा अन्य प्रतिमाओं के विकास के स्रोत उनकी विशिष्ट विशिष्ट पश्चिमी एवं पूर्वी शैली में देखे जा सकते हैं, जो कि काफी उल्लेखनीय है, जो कि काफी उल्लेखनीय है। ये मूर्तियां बुद्ध और बोधिसत्वों की हैं और उनमें से बुद्ध के जीवन की घटनाओं तथा जातक कथाओं का यहाँ पे प्रस्तुतिकरण किया गया है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और आगे हम लोग आसन्न बुद्ध को देखते हैं। ये देखिए, आसन्न बुद्ध, आसनस्थ बुद्ध, और यह जो आसनस्थ बुद्ध की प्रतिमा मिली हुई है यह कहाँ से मिली हुई है? यह सारनाथ से मिली हुई है। यह कहाँ से मिली हुई है? आसनस्थ बुद्ध की प्रतिमा यह सारनाथ से मिली हुई है। आसनस्थ बुद्ध की प्रतिमा कहाँ से मिली हुई है? सारनाथ से मिली हुई है। इसको थोड़ा सा आप लोग देखिए, आसनस्थ बुद्ध की प्रतिमा कहाँ से मिली हुई है? सारनाथ से मिली हुई है। ठीक, अब इस प्रतिमा को थोड़ा सा देखिए, इसकी खास बात क्या है इसको भी देखिए। ये आसनस्थ बुद्ध, ये आसनस्थ बुद्ध हैं, महात्मा बुद्ध हैं, और यह जो प्रतिमा मिली हुई है यह सारनाथ से मिली हुई है। यह प्रतिमा सारनाथ से मिली हुई है। ये आसनन धारण किए हुए हैं महात्मा बुद्ध, और ये भी एक बड़े से सिंहासन पर बैठे हुए हैं, ये भी ध्यान रखिएगा, एक बड़े से सिंहासन पर बैठे हुए हैं महात्मा बुद्ध, और इसमें भी महात्मा बुद्ध को पलथी मारकर बैठे हुए दिखाया गया है। और यहाँ पे इनके जो हाथ हैं उनकी स्थिति आप लोग देखिए, हाथ की स्थिति आप लोग देखिए। यहाँ पे भी महात्मा बुद्ध के सर के ऊपर में एक आभा मंडल आपको दिखाया गया है। यहाँ पे जो महात्मा बुद्ध हैं इनके बाल को एक तरीके से एक कुंडली में बांधा गया है। ठीक, एक कुंडली में बांधा गया है। एक आभा मंडल, ये बहुत बड़ा आभा मंडल यहाँ पे दिखाया जा रहा है। इनके हाथ को आप लोग देख सकते हैं, इनके पैरों की स्थिति को आप देख सकते हैं। एक सिंहासन पर बैठे हुए हैं, एक सिंहासन पर बैठे हुए हैं और उसके नीचे कुछ आकृतियां यहाँ पे बनी हुई हैं इस सिंहासन पर। और ये सारनाथ से यह प्रतिमा मिली हुई है। यह प्रतिमा कहाँ से मिली हुई है? यह प्रतिमा सारनाथ से मिली हुई है। और सारनाथ कहाँ है? ये जो प्रतिमा मिली हुई है ये सारनाथ से मिली हुई है। और सारनाथ कहाँ है? तो सारनाथ वाराणसी में है। और सारनाथ को दो अन्य नामों से जाना जाता है, ऋषिपत्तनम या मृगदाव के नाम से भी जाना जाता है सारनाथ को। ऋषिपत्तनम या मृगदाव के नाम से भी जाना जाता है। बुद्ध की यह प्रतिमा ईसा की पांचवीं शताब्दी के उत्तरार्ध की है, जो सारनाथ से मिली हुई है। कब की है? ईसा की पांचवीं शताब्दी के उत्तरार्ध की है। और यह प्रतिमा वाराणसी में स्थित सारनाथ या ऋषिपत्तनम या मृगदाव से मिली हुई है। ठीक। और अब सारनाथ के स्थलीय संग्रहालय में यह प्रतिमा रखी हुई है, इसको आप लोग देख भी सकते हैं। और यह प्रतिमा चुनार, जो मिर्जापुर में एक चुनार है, चुनार के बलुआ पत्थर से यह प्रतिमा बनी हुई है। जो ये प्रतिमा बनाई गई है यह चुनार के बलुआ पत्थर से बनी हुई है। इसमें बुद्ध को पद्मासन लगाए हुए सिंहासन पर विराजमान दिखाया गया है। किस आकृति में, किस स्थिति में महात्मा बुद्ध को दिखाया गया है? कहा जा रहा है कि पद्मासन मुद्रा में बैठे हुए हैं, विराजमान है महात्मा बुद्ध, लेकिन एक सिंहासन के ऊपर बैठे हुए हैं। यह धर्म चक्र प्रवर्तन के प्रसंग का प्रतिरूपण है। अब यह कैसा रूप है? यह धर्म चक्र प्रवर्तन का रूप है, क्योंकि सारनाथ में ही तो महात्मा बुद्ध ने पहला उपदेश दिया था ना, और इसी पहले उपदेश को ही बौद्ध धर्म में धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से इसी को तो जाना जाता है, जैसा कि सिंहासन पर बैठी हुई अन्य आकृतियों में देखा जा सकता है। आगे बीच में एक छात्र और दो हिरण मानव आकृतियों के साथ दिखाए गए। बीच में एक छात्र दिखाया गया है और दो हिरण दिखाया गया है, मानव की आकृतियों के साथ दिखाए गए। इस प्रकार इस ऐतिहासिक घटना को प्रस्तुत किया गया है। धर्मचक्र प्रवर्तन मुद्रा को प्रस्तुत किया गया है। बुद्ध की यह प्रतिमा सारनाथ शैली की प्रतिमाओं का एक उत्तम उदाहरण है। शरीर पतला और काफी संतुलित दिखाया गया है, सही बात है, लेकिन कुछ लंबा दिखाया गया है शरीर। बाह्य रेखाएं सुकोमल और अत्यंत लयबद्ध हैं। चित्र के स्थान में दृश्य संतुलन बनाने के लिए मुड़ी हुई टांगों को सीधा दिखाया गया है।
कुषाण काल की मथुरा से प्राप्त होने वाली प्रतिमाओं की तुलना में कपोलों की गोलाई कम हो गई है। हाथ धर्म चक्र प्रवर्तन की मुद्रा में छाती से नीचे रखे गए दिखाए हैं। गर्दन कुछ लंबी है, इस पर दो कटी रेखाएं हैं जो बलन मोड़ को सूचित करती हैं। प्राचीन भारत में मूर्तिकारों का उद्देश्य सदैव बुद्ध को ऐसे, अब एक बात है महत्वपूर्ण, इसको देखिएगा, इसको समझिएगा। कहा जा रहा है कि प्राचीन काल में यानी प्राचीन भारत में मूर्तिकारों का उद्देश्य सदैव बुद्ध को एक ऐसे महामानव के रूप में प्रस्तुत करना था जिन्होंने निर्वाण यानी क्रोध एवं घृणा से छुटकारा प्राप्त कर लिया था। क्रोध और घृणा से छुटकारा प्राप्त कर लिया था, ऐसे बुद्ध को प्रदर्शित करना था इस काल के कलाकारों को। सिंहासन के पृष्ठभाग को एक ऐसे संकेंद्रित वृत्त में भिन्न भिन्न फूलों और बेलों के नमूनों से अत्यंत अलंकृत दिखाया गया है। प्रभामंडल का केंद्रीय भाग सादा है, वहां कोई साज सज्जा नहीं की गई है, इससे प्रभामंडल देखने में बहुत प्रभावशाली बन गया है। प्रभामंडल के भीतर और सिंहासन की पीठ पर की गई सजावट कला शिल्पी की संवेदनशीलता को दिखाती है। ये जो सारनाथ की महात्मा बुद्ध की मूर्ति मिली हुई है। और एक खास बात और देखिए आप लोग, यहाँ पे कहा जा रहा है कि सारनाथ में खड़ी मुद्रा वाले बुद्ध की और भी बहुत सारी मूर्तियां मिली हुई हैं जिनका वस्त्र पारदर्शी है। गति एक समान है तथा धर्मराजिका स्तूप के चारों ओर अलग अलग उकेरा गया है। अब एक स्तूप यहाँ पे आपको मिला है और इस स्तूप का नाम है धर्मराजिका स्तूप। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि धर्मराजिका स्तूप कहाँ स्थित है तो क्या बताएंगे? अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए अफरोज अहमद कि धर्मराजिका स्तूप कहाँ स्थित है तो क्या बताएंगे आप? धर्मराजिका स्तूप बताइए कहाँ स्थित है धर्मराजिका स्तूप? हम्म धर्मराजिका स्तूप बताइए। सारनाथ कहाँ स्थित है? सारनाथ स्थित है, हाँ सारनाथ में स्थित है, सारनाथ में स्थित है, अच्छी बात है। कहाँ स्थित है ये? सारनाथ में स्थित है। और कौन कह रहा है कि सारनाथ में नहीं स्थित है, नाथ में स्थित है? कोई ऐसा है जो कह रहा हो कि सारनाथ में नहीं स्थित है?
हम्म, ऐसा कोई नहीं है ना? अच्छा, काशी में है सर, मैं नहीं भूलूंगा मुझे। अच्छा, हम्म <clears throat> अच्छी बात है, मैं भी नहीं भूलूंगा। ठीक, तो चलिए वादा करते हैं, आप लोग मत भूलिएगा। तो ये जो धर्मराजिका स्तूप है, इसका जो साक्ष्य मिला हुआ है, इसका जो एविडेंस मिला हुआ है, ये कहाँ से मिला हुआ है? ये वाराणसी में स्थित सारनाथ से मिला हुआ है। और आज भी आप लोग देखोगे तो जो सारनाथ संग्रहालय या म्यूजियम है, इसमें ये रखा गया है, इसे आप देख सकते हैं। इनमें से कुछ तो अकेले बुद्ध की हैं और कुछ में बुद्ध को बोधिसत्व पद्मपाणि और वज्रपाणि के साथ दर्शाया गया है। यानी कुछ प्रतिमाएं महात्मा बुद्ध की हैं और कुछ प्रतिमाओं में महात्मा बुद्ध को वही कई बोधिसत्वों के साथ दिखाया गया है, ये देख सकते हैं आप लोग। ठीक, आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। एक और चित्र आपके सामने है और यह चित्र क्या प्रदर्शित करता है, ये भी काफी भव्य है। हाँ, ये भी काफी भव्य है। और ये देखिए, ये ये हम लोग पहुंच रहे हैं पद्मपाणि का चित्र देखने, पद्मपाणि का चित्र देखने पहुंच रहे हैं। पद्मपाणि जो बोधिसत्व हैं उनका चित्र देखते हैं। और ये कहाँ से मिल रहा है? ये अजंता से मिल रहा है। जो गुफा अजंता की गुफा आप लोगों ने पढ़ा, उसकी गुफा नंबर जो एक है, वहां से पद्मपाणि का चित्र मिल रहा है। अगर आपसे प्रश्न पूछे कि अजंता गुफा कहाँ है, तो आप लोग कहेंगे महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में है। ठीक, और यहाँ पे कई गुफाएं हैं और उनमें से जो एक नंबर की गुफा है, इसी में पद्मपाणि बुद्ध का चित्र मिलता है, पद्मपाणि बोधिसत्व का चित्र मिलता है। अब इस चित्र को आप लोग देखिए, पद्मपाणि यानी कमल धारण किए होंगे निश्चित रूप से, क्योंकि पद्म का मतलब क्या होता है? पद्म का मतलब कमल होता है। तो कहीं ना कहीं आसपास में कमल की आकृति या प्रतिकृति आपको दिखाई जरूर पड़ेगी। अब देखो कितना बड़ा, कितना बृहद चित्र है। आप लोग थोड़ा सा मैं छोटा करता हूं, हो सकता है पूरा आपको दिखाई पड़ जाए, लेकिन कितना भी मैं छोटा कर लूं ये यहाँ पे इससे छोटा होगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे एक फॉन्ट सेट कर दिया जाता है और उससे छोटा होता ही नहीं। कोई बात नहीं, आप लोग देखिए पूरी प्रतिमा को आप लोग देखिए। ये हम लोग इसे हाँ, इसे नीचे से देखते हैं तो देखिए आप लोग, ये पद्मपाणि बोधिसत्व की प्रतिमा है। पद्मपाणि बोधिसत्व की प्रतिमा है। आप लोग इसे नीचे से देखते आइए। थोड़ा सा अब मुखमंडल की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, थोड़ा सा मुखमंडल की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। अब थोड़ा सा आप लोग देख सकते हो इनके गले में एक क्या पड़ा हुआ है, एक माला पड़ी हुई है। एक क्या पड़ी हुई है, एक माला पड़ी हुई है। और ये देखिए यहाँ पे ये जो माला है इसमें गुड़िया या तमाम सारे कह सकते हैं कि मोती यहाँ पे है इस माला में। और आगे बढ़ के इनके इस रूप को देखिए, ये है जो पद्मपाणि बोधिसत्व की यहाँ पे मुद्रा दिखाई गई है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये प्रेम या दया की भावना के लिए ये है जो पद्मपाणि की मुद्रा आपको दिखाई जा रही है, थोड़ा सा उस तरीके से दिखाई जा रही है। इनकी आंखें देखिए, इनकी भौहें देखिए किस तरीके से भौहें यहाँ पे बनाई गई हैं। ये शायद आज भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा इस तरीके से भौहें बनाना। क्या कलाकारी है, क्या कलाकारी है, देखिए आप देख सकते हैं। ये पद्मपाणि बोधिसत्व की एक प्रतिमा मिल रही है। कहां से मिल रही है? एलोरा से मिल रही है, ये भी याद रखिएगा, नहीं तो प्रतिमा ही देखते रहिए आप लोग, ठीक। और देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये जो पद्मपाणि बोधिसत्व की प्रतिमा मिल रही है, यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो एक तरीके से भाई जो बोधिसत्व हैं, जैसे महात्मा बुद्ध राजा के पुत्र थे या राजा के बेटे थे, हैं, तो कई बार क्या होता है कि वो राजा के जो प्रतीक चिन्ह होते हैं उसको धारण करते हैं। इनको भी दिखाया गया है यहाँ पे धारण किए हुए, ये देखिए, ठीक। तो ये अजंता की गुफा है, यहाँ से पद्मपाणि बोधिसत्व की ये प्रतिमा मिली हुई है और गुफा नंबर एक से मिली हुई है। तो कितना अद्भुत दृश्य आप लोगों ने देखा, निश्चित रूप से आप लोग भाव विह्वल हो गए होंगे। और एक प्रतिमा आपको लगे हाथ और दिखा देता हूं यहीं पे, जिससे थोड़ा सा निरंतरता आप लोगों की बनी रहे। क्यों? और ये गुफा संख्या, गुफा संख्या एक आपने देखी अभी थोड़ी देर पहले, अब गुफा संख्या दो भी आप लोग देख लीजिए। गुफा संख्या दो का चित्र देखिए जल्दी से, गुफा संख्या दो का चित्र देखिए, ठीक। ये दो का चित्र है, ये गुफा संख्या दो का चित्र है, गुफा संख्या दो का चित्र है। आइए थोड़ा सा अब पढ़ते हैं। खूब देखा आप लोगों ने, गुफा संख्या एक भी देखी, यहीं से सब दर्शन कर लेंगे। कुछ खर्चा बर्चा करना चाहते नहीं आप लोग कि घूम के आए अजंता और गुरु जी को भी घुमाएं। हम्म, क्यों?
क्यों? आइए आगे बढ़ते हैं। यह चित्र अजंता की गुफा संख्या एक में पूजा गृह से पहले स्थित आंतरिक बड़े कक्ष की पिछली दीवार पर चित्रित है। देखिए, अजंता की जो गुफा संख्या एक है उसमें से यह चित्र कहाँ बनाया गया है? यहाँ पे आपको जो पूजा गृह मिलेगा, पूजा गृह से पहले एक बड़ा कक्ष है और बड़े कक्ष की पिछली जो दीवार है, एक कक्ष है एक तरीके से, एक कक्ष मान लीजिए, यहाँ पे जो पिछली दीवार है यहाँ पे इसका चित्रांकन किया गया है। ठीक, पिछली दीवार पर यह प्रतिमा का चित्रांकन किया गया है। इनमें बोधिसत्व को एक पद्म यानी कमल पकड़े हुए दिखाया गया है, कमल को पकड़े हुए दिखाया गया है, कमल को पकड़े हुए यहाँ पे दिखाया गया है। ठीक, उनके कंधे बड़े हैं, शरीर में तीन मोड़ हैं जिनमें से चित्र में गति उत्पन्न हुई दिखाई देती है। प्रतिरोपण क्या है? सुकोमल है। बाहरी रेखाएं शरीर के आयतन में विलीन प्रतीत होती हैं जिससे त्रियामी प्रभाव उत्पन्न होता है। बोधिसत्व एक बड़ा मुकुट पहने, मुकुट, हाँ जो मैं कह रहा था, एक बड़ा मुकुट पहने हुए है ना, जो बोधिसत्व पद्मपाणि हैं वो एक बड़ा मुकुट धारण किए हुए दिखाए गए हैं। ध्यान रखना आप लोग, एक बड़ा मुकुट धारण धारण किए हुए हाँ दिखाए गए हैं। हम्म, घूम सकते हैं, घूमने से भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है। सोने से तो अच्छा है घर में कि कहीं घूम ही लें, और घूम लें तो कुछ सीखने को मिल जाएगा। ठीक, तो घूमना चाहिए। मुकुट पहने हुए दिखाया गया है जिसमें विस्तृत चित्रकारी दृष्टिगोचर होती है। पढ़ाई के समय में जब मुझे कभी-कभी इलाहाबाद में रहता था हॉस्टल में, तो मेरे बड़े भाई भी हमारे साथ रहते थे, तो वो तो अधिकारी बन गए। तो जब मुझे नींद आती तो वो कहते भैया घूम आ तो जाके फटाफट, हैं, तो चले जाते हम लोग, कभी आनंद भवन घूमते, कभी उधर संगम के तट पर चले जाते, इलाहाबाद के किले में, वहाँ पे प्रयाग प्रशस्ति देखते, कहाँ है प्रयाग प्रशस्ति, इस तरीके से लिखा था हरिसेन ने। तो घूमने का मतलब, घूमने का मतलब घूमना नहीं है, घूमने का मतलब सीखना है, घूमने का मतलब ज्ञान की प्राप्ति करना है।
तो आइए, और यहाँ पे जो सिर है वो थोड़ा सा बाईं ओर झुका हुआ है, देखा ना, सिर थोड़ा सा बाईं ओर झुका हुआ है, तो बायां ये है, इस तरीके से झुका हुआ है ना, इस तरीके से सिर यहाँ पे झुका हुआ है। और ये जो झुकाव है ये कितना अद्भुत लगता है। आंखें आधी <laughs> मिची हैं, मतलब आंखें पूरी खुली हुई नहीं है और कुछ लंबी बनाई गई हैं। नाक तीखी और सीधी है। चेहरे के सभी उभरे हुए हिस्सों पर हल्का रंग किया गया है। कितना अद्भुत वर्णन करते हैं यहाँ पे भारत सरकार के लोग हैं। और एक खास बात देखते हैं, एक जो पूछा जा सकता है उसको देखते हैं। कहा जा रहा है कि इसमें लाल, भूरे, धूसर, हरे और नीले रंगों का प्रयोग किया गया है। पांच रंग हैं इसमें। लाल हो गया, भूरा यानी कह सकते हो आप भूरा का मतलब काला रंग, लेकिन पूरा एक तरीके से काला नहीं है इसलिए काला नहीं लिखा गया। तो लाल हो गया, भूरा हो गया, धूसर हो गया, हरा हो गया, नीले रंग का प्रयोग किया गया है इसमें। इतने रंगों का प्रयोग किया गया है। नाक का उभार है, ये सारी चीजें यहाँ पे मेंशन है। और आगे गुफा संख्या एक के चित्र अच्छी किस्म के हैं और उन्हें ठीक से अजंता के चित्रों में कुछ प्रकारात्मक और शैलीगत विभिन्नताएं देखी जा सकती हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि अजंता की गुफाओं में कई शताब्दियों के दौरान कला की भिन्न भिन्न श्रेणियों का चित्रण किया गया। और आगे कहा जा रहा है कि पद्म पाणी की उपर्युक्त आकृति के दूसरी ओर वज्रपाणि बोधिसत्व को चित्रित किया गया है। एक और बात देखिए आप लोग, क्या कहा जा रहा है भैया, इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा, इसमें कई महत्वपूर्ण फैक्ट हैं। ठीक, कहा जा रहा है कि पद्म पाणी की उपर्युक्त आकृति की दूसरी ओर वज्रपाणि बोधिसत्व को चित्रित किया गया है और वज्रपाणि दाहिने हाथ में वज्र लिए हुए हैं और सिर पर मुकुट पहने हुए हैं। इस आकृति में भी वो सब चित्रात्मक विशेषताएं पाई जाती हैं जो ऊपर पद्म पाणी के बारे में बताई गई हैं, जैसे महाजनक, महाजनक जातक, उमंग जातक आदि। अब हमने आपको बताया कि जो जातक ग्रंथ हैं वो मुख्यतः पाली भाषा में लिखे गए हैं, जो जातक ग्रंथ है ना। और जातक ग्रंथों का संबंध किससे है? बौद्ध धर्म से है, मुख्यतः महात्मा बुद्ध से है। बहुत सारे जातक ग्रंथ आपको मिलेंगे और इन जातक ग्रंथों में महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथा को बताया गया है।
कि महात्मा बुद्ध पूर्व जन्म में क्या थे। अब इसमें महाजनक जातक की कथा संपूर्ण दीवार पर चित्रित हुई है और यह सबसे बड़ा आख्यान चित्र है। ऐसा प्रतीत होता है कि पद्मपाणि और वज्रपाणि तथा बोधिसत्वों के चित्रों को इस पवित्र स्थल के अभिरक्षक के रूप में चित्रित किया गया है। अजंता की अन्य गुफाओं में भी ऐसे ही पद्मपाणि और वज्रपाणि के चित्र सर्वोत्तम माने जाते हैं। ठीक, अब ये एक गुफा चित्र आप लोग देखिए, ये एक गुफा चित्र है और ये महाजातक का चित्र है। ये भी गुफा संख्या एक में ही है, ये भी गुफा संख्या एक ही है। अजंता की गुफा संख्या एक का चित्र है। इसको महाजातक जो जातक ग्रंथ है उसमें इसका वर्णन किया गया है। गुफा संख्या एक है। देखिए ये गुफा आपको दिखाई पड़ रही है, ये गुफा आपको अंदर में दिखाई पड़ रही है। ठीक, ये भी अजंता, ये भी अजंता की गुफा संख्या एक में इसका भी वर्णन किया गया है। इसका भी क्या किया गया है, इसका भी वर्णन किया गया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। अब अजंता की गुफा संख्या देखिए आप लोग, अजंता की और गुफा है आपके सामने, और इस गुफा को किसके नाम से जाना जाता है, ध्यान से देखिए इधर आप लोग। ये अजंता, आप इसको पूरा आप लोग देख सकते हैं। ये है अजंता की गुफा, ये है अजंता की गुफा और आखिरी गुफा है अजंता की ना। अजंता में कुल कितनी गुफाएं हैं, याद आ रहा है ना, कन्फर्म में किया था हमने। कुल कितनी गुफाएं हैं, छब्बीस गुफाएं हैं। और ये अंतिम गुफा है आपके सामने, इसको ध्यान से देखिएगा आप लोग। इस गुफा का नाम क्या है, मार विजय गुफा। इस गुफा का नाम क्या है, मार विजय गुफा। नाम को याद कीजिए, हाँ, मार विजय गुफा है ये, मार विजय गुफा है अजंता। छब्बीसवें नंबर की गुफा है, अंतिम गुफा है, हाँ, छब्बीसवें नंबर की गुफा है और अंतिम नंबर की गुफा है। ठीक, अब आइए देखते हैं इस छब्बीसवें नंबर की गुफा में किसका भाई अंकन किया गया है, क्या खास बात है इस गुफा की। छब्बीसवें नंबर की जो गुफा है उसमें किस तरीके से महात्मा बुद्ध का अंकन किया गया है, किस तरीके से महात्मा बुद्ध को दिखाया गया है, काफी अद्भुत दृश्य ये भी मुझे लग रहा है। तो देखिए इसको, हाँ, थोड़ा क्वालिटी मेंटेन ही करके देखते हैं, जब एक पेज में पूरा आएगा ही नहीं तो क्वालिटी मेंटेन करके ही देखते हैं। ठीक, रेगुलर फॉर्म में देखेंगे एक बार इसको आप लोग।
अरे बहुत बड़ा हो गया था ये तो। हम्म एक बार देखिए, ये 26वें नंबर की गुफा है, कितनी भव्य यह गुफा आपको यहाँ पे दिखाई गई है। नीचे से ऊपर की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं, नीचे से ऊपर की तरफ हम लोग यहाँ पे बढ़ रहे हैं, देखिएगा आप लोग ध्यान से। और यहाँ पे अब आपको कौन मिलेंगे, यहाँ पे बैठे हुए देखो महात्मा बुद्ध मिल रहे हैं। यहाँ पे महात्मा बुद्ध आपको बैठे हुए मिल रहे हैं। देखो इतनी देर बाद महात्मा बुद्ध का चित्र आया, ये देखिए इतनी देर बाद महात्मा बुद्ध का चित्र आया। और ऐसा लग रहा है कि ये जो महात्मा बुद्ध का चित्र है ये बाल्यकाल वाला चित्र है, ये बाल्यकाल वाला चित्र है, बचपन का चित्र है, चाइल्डहुड है महात्मा बुद्ध यहाँ पे। तो ये है 26वें नंबर की गुफा, ठीक। और इसको फिर से याद कर लीजिएगा, मार विजय नाम है इसका, अजंता की 26वें नंबर की गुफा है, अजंता के 26वें नंबर की यह गुफा है, मार विजय गुफा, ठीक, मार विजय गुफा, ये अजंता के 26वें नंबर की गुफा है, अजंता के 26वें नंबर की गुफा है, ठीक। अब आइए थोड़ा सा पढ़ते हैं मार विजय गुफा के बारे में, थोड़ा सा पढ़ते हैं, ठीक। क्या खास बात है, दो तीन बातों को ध्यान रखना है इसमें से। मार विजय गुफा आपके सामने है, अजंता में है, 26वें नंबर की गुफा है। ये दो तीन महत्वपूर्ण तथ्य याद किए रखिए। मार विजय गुफा अजंता, 26 नंबर की गुफा। मार विजय का विषय अजंता की कई गुफाओं में चित्रित किया गया है। यही एक मूर्तिकात्मक प्रतिरूपण है जिसे अजंता की गुफा संख्या 26 की दाहिनी दीवार पर प्रस्तुत किया गया है। दाहिनी दीवार पर है ये ना। यह मूर्ति बुद्ध की महापरिनिर्वाण की विशाल प्रतिमा के पास में बनाई गई है। मूर्ति फलक में बुद्ध की आकृति को बीच में मार की पुत्री और सेना से घिरा हुआ दिखाया गया। देखिए नीचे आप अभी एक बार फिर देखेंगे, पहले पढ़ लीजिए कुछ चीजों को, आप लोग ध्यान दीजिए। यहाँ पे जो मूर्ति बनी हुई है, मूर्ति फलक में बुद्ध की आकृति को बीच में मार की पुत्री, मार की पुत्री और सेना से घिरा हुआ दिखाया गया है। राजा है जिसका नाम है मार, या कुछ और हो सकता है, यहाँ पे स्पष्ट तो नहीं है। अब इसकी पुत्री है और सेना से घिरा हुआ यहाँ पे महात्मा बुद्ध को दिखाया गया है। यह घटना बुद्ध के ज्ञानोदय का हिस्सा है, ज्ञानोदय का हिस्सा है। जैसा कि हमने आपको बताया है कि यानी जो ब्रह्मचर्य आश्रम है ना, जीरो से या एक दिन से जो 25 साल की अवस्था होती है जिसमें शिक्षा प्राप्त करते हैं लोग, क्या प्राप्त करते हैं? जिसमें शिक्षा प्राप्त करते हैं ना। और शिक्षा जब प्राप्त करते हैं तो यानी जो शैक्षणिक स्थिति स्थिति होती है उसमें व्यक्ति कम उम्र का ही होता है, तो कम उम्र के ही महात्मा बुद्ध को दिखाया गया है। इसमें सिद्धार्थ यानी महात्मा बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ है। ये उस मानसिक संक्षोभ की स्थिति का मानवीकरण किया गया है जिससे होकर बुद्ध को बुद्धत्व प्राप्ति यानी ज्ञानोदय के समय से गुजरना पड़ा था। और आगे बढ़िए, ज्ञानोदय की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक। और क्या कहा जा रहा है? और आख्यान के अनुसार जो ये आख्यान है इसमें ये मार और महात्मा बुद्ध के बीच संवाद होता है। अब इसको पढ़ते हैं थोड़ा सा, क्या खास बातें हैं इसमें, आइए देखते हैं। कहा जा रहा है उदारता के प्रति साक्षी के रूप में इशारा करते हुए दिखाया गया है। यह उभरा हुआ प्रतिमा फलक अत्यंत जीवंत है और अजंता की अतिरिपक्व मूर्तिकला का उदाहरण है। यह रचना अनेक छोटी छोटी प्रतिमाओं के साथ प्रस्तुत की गई है। आकृति के दाहिनी ओर मार को अपनी विशाल सेना के साथ आते हुए दिखाया गया है। यानी कि ये यहाँ पे अब स्पष्ट हो गया कि ये जो मार है ये क्या है, एक राजा ही है, क्योंकि इसके पास सेना है और एक विशाल सेना के साथ ये आ रहा है। इसका मतलब ये सेनापति है या राजा है, ठीक। उसकी सेना में तरह तरह के आदमी ही नहीं बल्कि विकृत चेहरों वाले अनेक जानवर भी हैं, कई जानवर भी हैं इसकी सेना में। अब देखिए, अब निचले आधार में संगीतकारों के साथ नाचती हुई आकृतियों की कमर आगे निकली हुई दिखाई गई है। एक नाचती हुई आकृति, यानी यहाँ पे कई डांसर को भी दिखाया गया है ना, ने अपने हाथों को नृत्य की मुद्रा में आगे बढ़ा रखा है। बाईं ओर निचले सिरे पर मार की प्रतिमा को यह सोचते हुए दिखाया गया है कि सिद्धार्थ बुद्ध को कैसे विचलित किया जाए। देखिए अभी आपको ये थोड़ा सा मैं बताऊंगा कैसे विचलित किया जाए। अब यहाँ पे कुल मिला के मैं आपको बताऊं, जब महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ और जन्म होने के बाद में जो महात्मा बुद्ध के बारे में जो बहुत बड़ा हस्तरेखा विशेषज्ञ था, जो मस्तक की ललाटों को देख के उस व्यक्ति के भविष्य के बारे में बता देता था, उसने कहा महात्मा बुद्ध या तो बहुत बड़े चक्रवर्ती सम्राट बनेंगे या सन्यासी बनेंगे। और प्रारंभ में ही सन्यास की तरफ ही महात्मा बुद्ध की रुचि थी। अकेले में बैठे रहते थे महात्मा बुद्ध, सोचते रहते थे। लेकिन इनके पिता जो शुद्धोधन थे, कपिल वस्तु गणराज्य के मुखिया थे, वो नहीं चाहते थे कि ये जो बालक है सिद्धार्थ, इसका झुकाव संन्यास की तरफ। इसीलिए तमाम तरीके का उन्होंने उपाय किया। अब जैसे उस दिन मैं आपको बता रहा था कि भाई महात्मा बुद्ध कि पिता शुद्धोधन बहुत परेशान हुए, क्योंकि राजा का बेटा राजा बने तो अच्छी बात है, सन्यासी बने तो गड़बड़ बात है। तो ऐसे में शुद्धोधन ने कई उपाय किया, अपने मंत्रियों की सभाओं को बुलाया कि भाई हमारा बेटा सन्यासी न बने राजा बने, इसलिए उन्होंने बहुत सारा उपाय किया। लोगों ने कहा भाई अगर विवाह कर दिया जाए तो अच्छा होगा। अब विवाह कर दिया गया यशोधरा के साथ में, लेकिन उससे भी ऐसा नहीं हुआ कि महात्मा बुद्ध का झुकाव सन्यास की तरफ ना हो, सन्यास की तरफ महात्मा बुद्ध लगे रहे। तो लोगों ने बताया, यानी उनकी मंत्रिपरिषद ने बताया कि हो सकता है कि यशोधरा में कोई प्रॉब्लम हो, उनका मन उसमें ना लगता हो। तो कुछ लोगों ने शुद्धोधन को सलाह दी कि भाई जो बड़ी बड़ी अप्सराएं हैं, सुंदर सुंदर अप्सराएं हैं, महात्मा बुद्ध के आसपास उनका एक घेरा बना दिया जाए, वह महात्मा बुद्ध को अपने डांस द्वारा मंत्रमुग्ध करती रहें, जिससे महात्मा बुद्ध को सन्यास के बारे में सोचने का ही मौका ना मिले। यानी एक तरीके से जो भौतिकवादी वस्तुएं हैं और जो जीव यानी प्राणी हैं, महात्मा बुद्ध को उनके आसपास में रखने का प्रयास किया गया कि किसी भी तरीके से विरह यानी वियोग यानी सन्यास की स्थिति महात्मा बुद्ध में आए ही ना। तो यह जो कहानी हमने बताई थी, ये कहानी नहीं है, ये इतिहास है। और इसी का चित्रांकन आप लोगों ने देखा यहाँ पे कि अजंता की जो 26वें नंबर की गुफा है उसमें किया गया है। आप देखिए इसको, वही तो दिखाया गया है, ये देखो। और यहाँ पे ये कहा गया है कि सिद्धार्थ बुद्ध को कैसे विचलित किया जाए, कैसे विचलित किया जाए, मतलब सन्यास की तरफ इनका रुख ना हो, ये भौतिक बादू वस्तुओं की तरफ इनका झुकाव हो। तो इसका चित्रांकन यहाँ पे किया गया है और यही प्रतिमा तो यहाँ से मिली हुई है, ऐसा ही साक्ष्य तो यहाँ से मिला हुआ है। लेकिन वही बात है कि सब ये जो डांसर हैं अपना डांस वांस करती हैं, अकेले महात्मा बुद्ध डांस देखते हैं, सो जाते हैं बेचारे, अप्सराएं भी सो जाती हैं, महात्मा बुद्ध जाग जाते हैं। अब अप्सराओं को देखते हैं तो कहीं लिपस्टिक निकल रही है, कहीं काजल बह रहा है, कोई अधो वस्त्र स्थिति में पड़ी हुई है, किसी के ऊपर तो वस्त्र ही नहीं है। महात्मा बुद्ध ने देखा, अरे क्या जिंदगी है ये, वो अप्सराएं जो अच्छी लग रही थी अब कुरूप लगने लगी। तो महात्मा बुद्ध ने सोचा ये ये काम ठीक नहीं है, ये अच्छी स्थिति नहीं है और ये सत्य भी नहीं है। तो फिर अपने घर से निकले, वही चार बातें महात्मा बुद्ध की हैं। और अंतिम में उन्होंने सन्यासी को देखा। अब सन्यासी को देखा तो सन्यासी को देख के अपना गृह त्याग दिया।
ठीक, अब और आगे थोड़ा सा बढ़िए। कहा जा रहा है अजंता की गुफाओं में कला शिल्पियों की भिन्न भिन्न श्रेणियों में काम किया गया है। यहाँ पे तमाम तरीके की शैलीगत विशेषताएं देखने को मिलती हैं और यहाँ की जो प्रतिमाएं हैं अजंता की वो अत्यंत प्रसिद्ध हैं। और ये भी यहाँ पे कहा गया है कि कई प्रकार के यहाँ पे चित्र हैं, उसमें एक चित्र में नाचती हुई आकृतियों का ऐसा ही विन्यास औरंगाबाद की गुफाओं में भी देखा जा सकता है। अब एक आकृति और आपको दिखाते हैं यहाँ पे, ये जो बची हुई आकृति है इसको देखिए आप लोग, ये आकृति आप लोग देखिए, एक बची हुई आकृति थी, इसको आप लोग देखिए। और ये एक आकृति ये भी है, ये भी महात्मा बुद्ध के बचपन की ही आकृति है। सारी आकृतियां यहाँ पे बौद्ध धर्म और महात्मा बुद्ध से ही संबंधित हैं। किससे संबंधित हैं? बौद्ध धर्म और महात्मा बुद्ध से ही संबंधित हैं। एक अन्य आकृति है, इसको आप लोग देखिए। एक अन्य आकृति है, इसको आप लोग देखिए। पांच मिनट का समय आप लोगों का और लेंगे, पांच मिनट का समय और लेंगे आप लोगों का। देखिए इस आकृति को, एलिफेंटा की महेश मूर्ति है ये, एलिफेंटा की महेश मूर्ति है। इसी तरीके से आपको देखने को मिलेगा। थोड़ा सा ये तिरछा आपको देखने को मिल रहा है क्योंकि यहाँ पे इसी प्रकार से ये बना हुआ है। ये एलिफेंटा गुफा की मूर्ति है और ये महेश की मूर्ति है। इस किसकी मूर्ति है? ये है महेश की मूर्ति है, एलिफेंटा गुफा की मूर्ति है, एलिफेंटा गुफा की मूर्ति है और ये महेश की मूर्ति है। एलिफेंटा गुफा की मूर्ति है और यह महेश की मूर्ति है। एक मूर्ति और है, इसको भी देखिए आप लोग, ये भी उसी आकार प्रकार में बनी हुई है। और आगे हम लोग बढ़ेंगे और आगे कल हम लोग पढ़ेंगे जो भित्ति चित्र परंपरा है। ये इस तरीके से मैं एक झलक आपको दिखला देना चाहता हूं। भित्ति चित्र, ये तमाम तरीके से आपको चित्रों की परंपरा देखने को मिलेगी। भित्ति चित्रकारिता क्या होती है, कहां कहां से भित्ति चित्रकारिता के साक्ष्य मिले हुए हैं, किस तरीके से साक्ष्य मिले हुए हैं, इसकी विशेषताएं क्या होती हैं, कैसे कैसे यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आपको देखने को मिलेंगे और इन सभी का अध्ययन हम लोग कल की क्लास में करेंगे। तो आज की क्लास फिर यहीं पे समाप्त करते हैं। आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं।
आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। आज की क्लास में आप लोग शामिल हुए। कुछ पूछना हो तो पूछ लीजिए, एक मिनट का समय देता हूँ, दो मिनट का समय लास्ट में, अगर कुछ पूछना हो तो पूछिए, मैं देखता हूँ आप लोगों के कमेंट को। और आप लोग आज की क्लास में शामिल हुए, आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर भी कुछ पूछना हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। हम्म बोलिए। हाँ बोलो बेटा, क्या नाम है? प्रिशा, क्या कहना चाह रहे हो, कुछ पूछना है? ऐसा नहीं है सारी महाराष्ट्र में विकसित हुई, क्योंकि महाराष्ट्र में पहाड़ियाँ भी तो बहुत हैं और पहाड़ियों को काट के ही तो एक तरीके से गुफाओं का निर्माण किया गया। वहाँ की जलवायु ही ऐसी है, क्लाइमेट ही ऐसी। और कोई नहीं, अब अब रेगुलर हो जाइए, क्या दिक्कत है। तो चलिए फिर आज की क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया आपको पुनः। अच्छा हाँ, पीडीएफ, ये पीडीएफ आप लोग हमारा Unacademy history by Sanjeev Pandey के नाम से ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। आज ये पीडीएफ मैं सेंड कर दूंगा, ठीक, पढ़ लीजिएगा एक बार। Okay, thank you.